Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep और हम लोग पढ़ रहे हैं पाइथन प्रोग्रामिंग। तो फ्रेंड्स, अभी तक हमने बहुत बार ऐसे प्रोग्राम किए हैं जिसके अंदर हमने प्रिंट का यूज़ किया है। ये प्रिंट आखिर कैसे काम करता है या इसमें और क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल है, इसकी हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। तो पहले ये समझते हैं कि आखिर एक यूज़र जो है वो किस तरह से चलाता है प्रोग्राम को, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग जाएंगे और यहाँ पर बात करेंगे कि एक सॉफ्टवेयर का मेन पर्पस क्या है, ठीक है। तो इसको समझते हैं और प्रिंटिंग का रोल भी समझते हैं। तो कोई भी प्रोग्राम जब आप बनाते हो, जिसको हम लोग कहते हैं सॉफ्टवेयर, तो उसका मेन पर्पस क्या है? उसका मेन पर्पस है कि यूज़र की प्रॉब्लम को सॉल्व करना। सपोज करें कि हम बात कर रहे हैं एटीएम की, और एटीएम में हम लोग बात कर रहे हैं कि यूज़र का जो पर्पस है वो है कि पैसा निकालना। तो एटीएम के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर चल रहा है तो वो हमारी हेल्प करेगा कि हम किस तरह से पैसा विड्रॉल करें। वही मैं बात करता हूँ कैलकुलेटर की, तो कैलकुलेटर का जो मेन पर्पज़ है सॉफ्टवेयर बनाने का वो ये था कि भाई कैलकुलेटर का जो सॉफ्टवेयर है वो ये ऐसा काम करे कि यूज़र कुछ वैल्यू दे, उसको वो कैलकुलेट करे यूज़र के अकॉर्डिंग और उसको वापस को रिजल्ट दे दे। तो जाहिर सी बात है दोस्तों कि यूज़र जो होता है, ये जैसे मान लीजिए यूज़र है, यूज़र वो है जो कि हमारे सॉफ्टवेयर को यूज़ करने वाला है, हमारा क्लाइंट है। ओके, हम प्रोग्रामर की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग उस सॉफ्टवेयर चलाने वाले यूज़र की बात कर रहे हैं। अब हम लोग कहते हैं कि ये हमारा प्रोग्राम है, यहाँ पर हमारा प्रोग्राम है। तो इस प्रोग्राम का मेन जो मकसद है, इस सॉफ्टवेयर का जो मेन जो पर्पज़ है वो ये है कि यूज़र की प्रॉब्लम को सॉल्व करना। कैसे करता है ये सॉल्व, उसका छोटा सा एक आइडिया ले लीजिए आप। क्या होगा, कोई भी सॉफ्टवेयर जो यूज़र की स्पेसिफिक नीड के लिए बनाया गया है, तो हर प्रोग्राम जो है वो स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए बनाया जाता है। स्पेसिफिक पर्पज़ मैं यहाँ लिख देता हूँ, स्पेसिफिक पर्पज़ होता है या स्पेसिफिक टास्क के लिए बनाया गया है, एक ही बात है। तो इसका क्या करेगा यूज़र, जब इसको सॉफ्टवेयर को यूज़ करेगा तो यूज़ करने के लिए उसको प्रोग्राम की कोडिंग से मतलब नहीं है, उसको मतलब है कि वो प्रोग्राम को कुछ वैल्यूज़ दे, प्रोग्राम उसका अकॉर्डिंग काम करो, उसको रिजल्ट मिल जाए। इसका मतलब उसको प्रोग्राम की कोडिंग से कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो क्या हो, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक यहाँ पर स्क्रीन का यूज़ करेंगे, आम भाषा में बोलते हैं इसको स्क्रीन, ओके, या फिर टेक्निकल इसको हम लोग बोलते हैं इंटरफेस। तो यूज़र क्या करेगा, इस इंटरफेस से बातचीत करेगा और ये इंटरफेस जो है ये हमारे प्रोग्राम में यूज़र की कोई भी वैल्यू लेके जा सकता है। तो जैसे मान लीजिए यूज़र को दो नंबर ऐड करना है, तो यूज़र यहाँ से दो नंबर प्रेस करेगा इस वाली स्क्रीन के ऊपर या इंटरफेस के ऊपर, और यहाँ पर जो भी उसने वैल्यू एंटर करी है, ठीक है, तो वो वैल्यू क्या करेगा, यहाँ तक प्रोग्राम तक पहुँचाना, ओके। फिर प्रोग्राम उस वैल्यू पर कैलकुलेशन कैलकुलेशन करेगा, जैसे उसने यूज़र ने एंटर किया टू और थ्री, तो ये प्रोग्राम क्या करेगा, टू और थ्री को ऐड कर देगा और उसको बना देगा रिजल्ट फाइव। अब ये फाइव जो रिजल्ट है ये यूज़र को वापस तक पहुंचाना पड़ेगा ताकि यूज़र को पता चल जाए कि उसका काम हो चुका है। तो हमारे प्रोग्राम से कोई भी अगर कोई वैल्यू बन रही है, कोई नया रिजल्ट बन रहा है, तो वो रिजल्ट हमें ज़रूरी है कि यूज़र तक पहुँचाए। कैसे पहुँचाएंगे, तो इस रिजल्ट पहले इस वैल्यू को या रिजल्ट को हम लोग भेजेंगे कहाँ पर, स्क्रीन पर भेजेंगे।
ये वैल्यू या रिजल्ट जो आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा और यूजर उसको आराम से देख लेगा, हाँ या ना। तो ये जो मेन जो हमारी दीवार है प्रोग्राम और आ, हमारे प्रोग्राम सॉरी हमारे प्रोग्राम और हमारे यूज़र के बीच, इसको जनरली हम लोग कहते हैं इंटरफेस, जिसके थ्रू वो हमारे प्रोग्राम से बातचीत करता है। वो डायरेक्टली उस कोड से बात नहीं करेगा, वो उससे बात करेगा। और यहाँ पर ये जो स्क्रीन है जिसको हम लोग टेक्निकली एक इंटरफेस भी कहते हैं, तो इंटरफेस का जो मेनली पर्पज़ है दोस्तों वो दो काम है। एक तो ये है कि यूज़र से कोई वैल्यू एक्सेप्ट करना, ओके, जिसको हम लोग कहते हैं प्रोग्राम के अंदर इनपुट लेना, ठीक है। और दूसरा है कि प्रोग्राम में अगर कोई वैल्यू या रिजल्ट कुछ बना है तो इसको यूज़र को डिस्प्ले करना, ओके। तो अभी हम लोग बात करें कि यूज़र कैसे वैल्यू भेजेगा, तो एक हमारे पास में प्रोग्राम के अंदर एक फंक्शन होता है इनपुट। तो ये इनपुट फंक्शन प्रोग्राम के अंदर लिखेंगे, ये इंटरफेस पर आपको लेके जाएगा और वहाँ पर खड़े होकर आपसे यूज़र से वैल्यू मांगेगा। तो यूज़र क्या करेगा, वहाँ पर इंटरफेस के अंदर वैल्यू डाल देगा और ये जो इनपुट फंक्शन है वो उस वैल्यू को यहाँ से उठाएगा, स्क्रीन से या इंटरफेस उठाएगा और प्रोग्राम में लेके जाएगा। फिर प्रोग्राम इसको इवेल्यूट करेगा, डाटा को, इस वैल्यू को इवेल्यूट करेगा और एक रिजल्ट बनाएगा। उस रिजल्ट को वापस हमें इंटरफेस पर भेजना है ताकि यूजर उसको देख सके। तो ये काम करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा, प्रिंट चाहिए होगा। क्या चाहिए होगा दोस्तों, प्रिंट कर चाहिए होगा। तो ये जो इनपुट फंक्शन है, ये जो प्रिंट है, ये एक्चुअली में हमारे लैंग्वेज के वो वाले कंपोनेंट है या वो वाला पार्ट है जिसका मेन पर्पज होता है कि प्रोग्राम को इंटरफेस के लिए रेडी करना, ओके, इंटरफेस बनाना ताकि प्रोग्राम के अंदर यूजर उस इंटरफेस को यूज करते हुए प्रोग्राम से बातचीत कर सके। कैसे होता है ये काम, चलिए मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग चलेंगे, पहले हम लोग यहाँ पर प्रोग्राम बनाएंगे छोटा सा, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ, सपोज कीजिए कि मैं यूजर से दो वैल्यू का प्रोग्राम बना रहा हूँ। आपको लाइनों पर ध्यान नहीं देना, आपको ये देखना कि प्रोग्राम में क्या लिखा जा रहा है, ठीक है, वो किस तरह से बिहेव कर रहा है और यूजर किस तरह से बिहेव कर रहा है और यूजर को देना क्या एक्चुअली में। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा ए और यहाँ पर लिखूंगा इनपुट, ओके। सपोज करो मैं यूजर का नाम पूछना चाहता हूँ, ओके, तो ये क्या करेगा, ये इनपुट फंक्शन आपको लेके जाएगा इंटरफेस के ऊपर और वहाँ जाकर यूजर से वैल्यू मांगेगा। फिर यूजर को बोलेगा भाई आप अपना नाम दीजिए, ओके। और जो भी यूजर ने उसको नाम दिया है वो हमारे पास में प्रोग्राम के अंदर ए से डिनोट किया जाएगा। अब ये जो ए से डिनोट किया है उसको हमें वापस यूजर को दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ print print ए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग कि यूजर से वैल्यू लेंगे नाम और उसको प्रिंट कर देंगे, ठीक है। और उसको बेटर मैं समझाऊँ तो मैं यहाँ से क्या करूँगा, यूजर से मांगना चाहूँगा कि भाई यूजर तुम मुझे कोई वैल्यू दे जिसको दो नंबर ऐड करने का प्रोग्राम बनाना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखूंगा इनपुट, ओके। तो आप ये लाइनों पर ध्यान मत दीजिए कि लाइनें ये कैसे वर्क कर रही है, आप बस ये देखिएगा कि मेन मकसद क्या है कि इंटरफेस से कुछ मंगवा रहा हूँ मैं और इंटरफेस पे कुछ भेज रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग ये लिखेंगे और उसको कर देंगे बी, ओके, और यहाँ पर हम लोग लिख देंगे ए प्लस बी। ठीक है, इस प्रोग्राम को मैं चला के देखता हूँ पहले। ये प्रोग्राम मैंने चलाया, ओके, और यहाँ पर ये देखेंगे कि आपसे ये वैल्यू मांग रहा है। जैसे मैंने वैल्यू दी सपोज करो टू और वैल्यू दी फोर, तो आंसर क्या है सिक्स। तो यूजर को ये नहीं दिखाना है, ये जो शेल है ये तो सिर्फ आपकी टेस्टिंग के पर्पज से है, यूजर को इससे मतलब नहीं है। यूजर को मतलब है कि कुल मिलाकर उसको क्या हो जाए, दो नंबर दे और आउटपुट मिल जाए। तो यूजर को इस तरह का इंटरफेस अगर आप देंगे तो, तो फिर यूजर तो बहुत ही टेक्निकल होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि यहाँ पर दे रहे हैं और ये क्या लिखा रहा है, क्यों नहीं लिखा रहा है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं इस प्रोग्राम को, ये तो टेस्टिंग पर्पज़ के लिए है कि भैया इस प्रोग्राम में ये इनपुट जाएगा तो आउटपुट आएगा। तो यहाँ पर हम लोग सिर्फ टेस्ट कर रहे हैं, ये प्रोग्रामर के काम की चीज़ है दोस्तों। ये जो आपको दिख रहा है ना ये वाला जिसको मैं अभी हिला रहा हूँ, ये चीज़ जो है ये प्रोग्रामर के काम की है, प्रोग्रामर के वेरिफिकेशन के लिए, यूज़र के लिए नहीं है। चलिए कैसे इस प्रोग्राम को मैं तो दोस्तों सेव करता हूँ, पहले सेव करके इसको मैं डाल देता हूँ डेस्कटॉप पर, है ना। तो ये हमारा डेस्कटॉप पर ऑलरेडी सेव्ड है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि यूज़र को एक्चुअली में क्या मिलता है। तो यहाँ पर जाएंगे हम लोग और बात करेंगे यूज़र से कि भाई यूज़र भैया, ओके, इसको मैं डेस्कटॉप पर लेकर जाता हूँ आपको, और ये जो फाइल बनाई हमने ये यूज़र को हम लोग देंगे और यूज़र को हमने यहाँ पर क्लिक किया। अब यूज़र यहाँ से दो नंबर डालेगा, तो ये है वो इंटरफेस जो कि यूज़र को दिखाई देगा और यूज़र इस पर काम करेगा। ध्यान से सुनिएगा। तो यूज़र ने डाला दो, फिर डाला उसने तीन और उसको रिजल्ट क्या मिला पाँच, लेकिन उसको दिखा नहीं। तो आपने कहा सर हमने यहाँ दिखाने की कोशिश तो करी है, लेकिन उसने दिखाकर उसका सॉफ्टवेयर बंद कर दिया। मैं चाहता हूँ कि सॉफ्टवेयर बंद ना हो, कुछ टाइम के लिए यूज़र को दिखता रहे जब तक यूज़र कुछ प्रेस ना कर दे। ठीक है, इसको मैंने सेव कर दिया दोबारा, ओके, इसको मिनिमाइज कर दिया और इस प्रोग्राम को दोबारा चला रहा हूँ मैं। ठीक है, जैसे मैंने डाला दो, मैंने डाला दो, तो आंसर क्या दिखा है चार। तो ये जो इंटरफेस है दोस्तों ये बहुत काम का है, और ये इंटरफेस हमें कहाँ दिखाते हैं हम लोग, जनरली इसको स्क्रीन पर दिखाते हैं। जो भी हमारा वो जो कंप्यूटर काम में ले रहा है, जो भी वो डिवाइस काम में ले रहा है, हर डिवाइस के पास में एक स्टैंडर्ड मॉनिटर होता है, चाहे वो मॉनिटर ऐसा दिखाई दे रहा हो, चाहे वो हमारे कैलकुलेटर का छोटा सा मॉनिटर क्यों ना, डिस्प्ले यूनिट क्यों ना हो, चाहे एटीएम का टीवी क्यों ना हो, चाहे पेट्रोल पंप पर जो आप देखते हो ना वो एक छोटा सा डिस्प्ले आता है जहाँ पर पेट्रोल की प्राइस वगैरह लिखा आती है, वो क्यों ना हो। तो डिस्प्ले यूनिट हर कंप्यूटर का एक कंपोनेंट पार्ट होती है और उसके थ्रू यूजर को पता चलता है कि भैया मुझे क्या देना है और क्या मुझे वापस मिल रहा है। ओके, तो ये जो स्क्रीन है ये हमारा इंटरफेस है। तो इसको हमने वैल्यू लेने के लिए यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे, मैं इसको वापस चलाता हूँ, तो यूज़र इसको चलाएगा और इस पर चलाकर यहाँ पर जो भी लिखेगा तो इनपुट अभी काम कर रहा होगा बिहाइंड द स्क्रीन. जैसे मैंने लिखा टू, तो ये टू इनपुट उठाकर कहाँ डाल देगा, ए में डाल देगा। ठीक है, मैं साथ में आपको प्रोग्राम भी दिखाता रहता हूँ, अच्छा रहेगा। ओके, ये देखिए, तो सबसे पहले इस प्रोग्राम को हम लोग साइड में ले जाते हैं थोड़ा सा।
ओके, और यहाँ पर हम इस प्रोग्राम को खोल देते हैं। अब आप देखते जाएगा दोस्तों साइड बाय साइड मैंने दोनों प्रोग्राम को खोल दिया है। ये है वो इंटरफेस जो कि यूज़र को मिलने वाला है अल्टीमेटली। तो सबसे पहले जब ये प्रोग्राम रन होगा तो यहाँ आपने लिखा क्या है, इनपुट। तो ये आपसे एक इनपुट वैल्यू की उम्मीद कर रहा है और वो इनपुट जो भी आप डालेंगे वो कहाँ चला जाएगा, ए में चला जाएगा। तो जैसे मैंने लिखा ट्वेल्व, ओके, अब ये अभी तक गया नहीं है, तब तक हम लोग एंटर नहीं मारेंगे तब तक नहीं जाएगा, क्योंकि इसको नहीं पता कि वन ट्वेल्व डालना है या फिर वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री डालना है, ठीक है। तो ये वेट करेगा और जैसे हम एंटर मारेंगे तो ये क्या करेगा, यहाँ से वन ट्वेंटी थ्री को उठाएगा। ये इनपुट जो फंक्शन है वो इससे बातचीत कर रहा है, है ना। तो इनपुट फंक्शन यहाँ से वन ट्वेंटी थ्री उठाकर ए में डाल देगा, ओके। फिर मैंने यहाँ पर लिखा सपोज करो टू, ओके। जैसे मैं यहाँ पर एंटर मारूंगा तो ये वाला इनपुट अभी चल रहा है और ये आपसे क्या करेगा, ये आपसे टू उठाकर किसमें डाल देगा, बी में डाल देगा। और फिर प्रिंट क्या करेगा, प्रिंट को क्या करेगा, दोनों को ऐड करके आपको डिस्प्ले भी कर देगा, ठीक है। तो मैं इसको एंटर मारता हूँ, देखो आपका ये प्रिंट भी चल चुका है और उसने डिस्प्ले भी कर दिया। और ये जो लास्ट वाला इनपुट है ये हमने इसी इसलिए लिखा है ताकि कुछ टाइम के लिए हम लोग यहाँ पर रुक जाए, हमें आउटपुट दिखे। और जैसे मैं यहाँ पर कोई भी बटन प्रेस करूँगा कीबोर्ड का तो ये हमारा प्रोग्राम जो है क्लोज हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने एंटर प्रेस किया तो ये प्रोग्राम क्या हो गया, क्लोज हो गया। तो आप अगर ध्यान से देखिए इस प्रोग्राम को तो ये जो इनपुट लिखा गया, ये वाली लाइन जो लिखी गई है, ये दोनों लाइन जो है ये हमारे यूजर इंटरफेस को खोलती है, एक कंसोल को खोलती है और यूजर से वैल्यू मांगने की कोशिश करती है और वहीं ये रिजल्ट को दिखाता है, ओके। तो इनपुट क्या है इसके बारे में मैं हम लोग आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाऊंगा। आज हम लोग बात कर लेते हैं कि हम लोग किस तरह से प्रोग्राम में जो रिजल्ट है हमारा उसको हम लोग डिस्प्ले कर रहे हैं ताकि यूजर को पता चल जाए। तो पहले प्रिंट पढ़ेंगे, उसके बाद में पढ़ेंगे इनपुट। तो यही हमारा जो आज का जो पर्पज़ है इसका वो यही रहेगा दोस्तों कि ये प्रिंट काम कैसे कर रहा है, ओके। तो आपको आई होप आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। मैं आपको यहाँ पर ये दिखा भी देता हूँ। तो मैं आज यहाँ पर काम करने वाला हूँ यहाँ पर कि प्रोग्राम जब कोई भी वैल्यू को यूज़र को दिखाएगा स्क्रीन के ऊपर या इंटरफेस के ऊपर, तो ये वैल्यू को प्रोग्राम से उठाकर स्क्रीन पर भेजना, ये जिम्मेदारी किसकी होती है, ये प्रिंट की होती है। और प्रिंट को आप जितना अच्छा करेंगे उतना ही अच्छा आउटपुट आप कह सकते हैं कि यूज़र को दिखाई देगा और यूज़र को हम लोग उतनी ही अच्छी फैसिलिटी दे सकते हैं। अगर आपने आउटपुट ढंग का नहीं भेजा है तो दोस्तों हमारे पास यूज़र को बहुत कन्फ्यूजन होगी, वो इस सॉफ्टवेयर को यूज़ नहीं करने वाला। तो आपको समझ में आ गया कि प्रिंट जो है वो हमारे प्रोग्राम और हमारे प्रोग्राम के जो आ, जो इंटरफेस है, जो उसकी स्क्रीन है, जो यूज़र को दिखाई देती है, उनके बीच काम करता है। और उसका मेन पर्पस क्या है कि प्रोग्राम में आने वाली किसी भी वैल्यू को, है ना, स्क्रीन पर भेजना, मॉनिटर पर भेजना ताकि उसको दिखाई दे, ओके। तो ये जो इंटरफेस है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा, स्क्रीन बोले तो मॉनिटर पर दिखाई देगा और यूज़र को पता चल जाएगा कि उसका काम हो रहा है या नहीं हो रहा है।
तो प्रिंट का जो मेन पर्पज़ है वो यही है कि प्रोग्राम से किसी भी वैल्यू को हमारे स्क्रीन पर भेज दो ताकि यूज़र को दिख जाए। ओके, ये हमारा प्रिंट का मेन मकसद है और इसी वजह से हर लैंग्वेज के अंदर हम लोग प्रिंट का यूज़ करते हैं, चाहे वो सी हो, चाहे वो सी पी पी हो, चाहे वो जावा हो, वहाँ पर प्रिंट को कहीं ना कहीं हमें बनाना पड़ेगा। ओके, तो अलग अलग लैंग्वेज के अंदर प्रिंट को बनाया गया है। हम लोग बात करेंगे पाइथन के अंदर। तो पाइथन के अंदर जो है प्रिंट, प्रिंटिंग वाला जो काम है, ये काम करने के लिए ताकि आपके प्रोग्राम में से कोई भी वैल्यू उठाकर प्रिंटिंग वाला काम क्या करेगा, आपकी जो इंटरफेस है जिसको हम लोग अपने मॉनिटर पे दिखा रहे हैं, है ना, इंटरफेस जो है जिसको मॉनिटर पे दिखाया जा रहा है, जिसको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है ताकि यूजर इसको देख सकें, ये काम करने के लिए, प्रिंटिंग करने के लिए पाइथन हमें एक फंक्शन देता है जिसका नाम है प्रिंट। क्या नाम है? Print function. ओके, यही हम लोग पढ़ने वाले हैं और इसका रोल जो है आपको पता चल गया कि प्रिंट करेगा क्या। तो चलते हैं और हम पूछ देखते हैं कि हमारे पास में और क्या क्या है और प्रिंट को जितना आप बेटर करेंगे उतना ही अच्छा आउटपुट आप दिखा पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, प्रिंट इज अ फंक्शन, ये एक फंक्शन है, ठीक है। अब फंक्शन क्या है, ध्यान सुनिए, फंक्शन का मतलब होता है सेट ऑफ लाइन। और ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, प्रिंट पाइथन में प्रिंट एक फंक्शन है आज की डेट में, अभी लेटेस्ट वर्जन में। पहले कोई जो पुराने वर्जन थे जैसे टू पॉइंट एक्स हो गया, ठीक है, वन पॉइंट एक्स हो गया, उसमें प्रिंट जो था, प्रिंटिंग वाला जो काम था वो फंक्शन के थ्रू नहीं बनाया उन्होंने, उन्होंने बनाया स्टेटमेंट के थ्रू। लेकिन बाद में जो अभी लेटेस्ट वर्जन चल रहा है जैसे कि 3.9 अभी चल रहा है, उसमें ये सारा जो काम है प्रिंटिंग वाला, उसके लिए उन्होंने print function बनाया। फंक्शन क्या है? फंक्शन कोई नई चीज़ नहीं है दोस्तों, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है फंक्शन का। Function is a set of statement. यहाँ पर कुछ लाइनें लिखी है पाइथन की, इन्हीं के ग्रुप को हम लोग कहते हैं फंक्शन। तो प्रिंट क्या है? प्रिंट एक फंक्शन है। इसका मतलब प्रिंट जब फंक्शन बनाया गया है तो यहाँ पर एक फंक्शन, print function बनाकर इसमें कुछ लाइनें लिख दी गई है और ये लाइनें जो है वो आपके प्रोग्राम और इंटरफेस के बीच काम करती है। और काम क्या करती है? काम करती है प्रिंट वाला। क्या काम करती है? प्रिंट काम करती है। और हमारे प्रोग्राम के अंदर, प्रोग्राम के अंदर कोई स्पेसिफाइड जो मैसेज है उसको वो स्क्रीन तक लेके जाएगा। या आप समझ लीजिए, ये कह सकता हूँ कि मैं इसको स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइसेस जैसे कि मॉनिटर पर लेकर जाकर उसको दिखा देगा, ताकि यूजर को पता तो चले कि उसका रिजल्ट क्या आया है। ओके, तो print function का जो है मेन तो वही रोल है। और print function क्या है? सेट ऑफ लाइन्स है सर, जो कि प्रोग्राम के अंदर से कोई भी वैल्यू उठाकर हमारे स्क्रीन पर लेके जाएगी ताकि हमारा यूजर उसको देख सके। ओके दोस्तों, अब बात कर रहे हैं ये जो प्रिंट है, इस प्रिंट के अंदर ये जो मैसेज है, ठीक है, तो ये मैसेज क्या क्या हो सकता है? ये आपका स्ट्रिंग है, ओके, कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं। लेकिन जब ये कोई भी चीज़ को स्क्रीन पर प्रिंट करता है तो वो उसकी फॉर्मेट फिक्स रहेगा, स्ट्रिंग फॉर्मेट। मतलब मैं अपने प्रिंट के अंदर, प्रोग्राम के अंदर जो प्रिंट काम में ले रहा हूँ उसके अंदर मैं कुछ भी लिख दूँ, अल्टीमेटली जब ये प्रिंट होने वाला होगा तो उससे पहले उसको स्ट्रिंग में बदला जाएगा, उसके बाद में उसको प्रिंट किया जाएगा। इसको ध्यान में रखना आपको, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं आपको ये लेकर चलूँ यहाँ से, तो ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, ये हमारा प्रोग्राम है, ये हमारा इंटरफेस है जो कि हम लोग मॉनिटर पर शो कर रहे हैं ताकि यूजर्स को देख सके। तो यूजर से कोई चीज़ मंगवानी है या यूजर को कोई चीज़ भेजनी है तो इस इंटरफेस का यूज़ किया जाएगा, जैसे कि हमने अभी काली वाली स्क्रीन का यूज़ किया था, ब्लैक वाली स्क्रीन का। यहाँ से यूजर से बात करने के लिए हमेशा स्ट्रिंग का ही कॉन्सेप्ट काम आता है, चाहे कोई भी लैंग्वेज ले लें। तो यूजर जो भी एंटर करेगा वो स्ट्रिंग के फॉर्मेट में एंटर करेगा, यूजर को जो भी दिखेगा वो भी स्ट्रिंग के फॉर्म में दिखेगा। दोस्तों याद रखिएगा, इनपुट हो चाहे वो आउटपुट हो, कंसोल पर या फिर हमारी जो ये इंटरफेस है जो यूजर को दिखाई दे रहा है स्क्रीन के ऊपर, ये हमेशा एक ही कॉन्सेप्ट पर वर्क करता है, वो है स्ट्रिंग। दोस्तों स्ट्रिंग क्यों? क्योंकि वो चाहे तो किसी का नाम हो तो भी इजीली प्रिंट कर लें, चाहे कोई टेक्स्ट हो वो भी इजीली प्रिंट कर लें, टू हो तो टू को जब हम लोग स्ट्रिंग बनाएंगे तो भी इजीली प्रिंट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर जो भी हम लोग कर रहे हैं वो सारा काम स्ट्रिंग की फॉर्म में होता है। याद रखिएगा, इसको भूलना नहीं है। इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रिंट में आप जो भी लिखते हो अल्टीमेटली जब उसको दिखाई देता है यूजर को तो उससे पहले वो उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट क्यों करता है? क्योंकि इंटरफेस केवल एक ही चीज़ समझता है, वो है स्ट्रिंग। चाहे यूजर से वैल्यू लेनी हो चाहे यूजर को वैल्यू दिखानी हो, वो हमेशा स्ट्रिंग फॉर्मेट का यूज़ करता है, स्ट्रिंग नाम के कॉन्सेप्ट का यूज़ करता है। ओके, चलते हम लोग अपने अब ये जो फंक्शन है इसको कैसे बनाया गया है। तो दोस्तों जब कोई भी फंक्शन बनाते हैं तो उस फंक्शन का एक पर्टिकुलर नाम होता है, ठीक है, पर्टिकुलर नाम होता है और उसके अंदर पर्टिकुलर वैल्यूज होती है कि ये फंक्शन ये वैल्यू लेगा, ये काम करेगा और ये आउटपुट देगा। ठीक है, चलिए मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर समझा भी देता हूँ फंक्शन का कॉन्सेप्ट क्या है। तो दोस्तों फंक्शन का कॉन्सेप्ट क्या है कि भाई function is a set of set of statement, set of statement मतलब सेट ऑफ लाइंस है ना भाई, together perform a single task, together together perform perform a single task, जो कि मिलकर एक सिंगल टास्क को परफॉर्म करती है, इससे बनता है फंक्शन। टेक्निकली देखा जाए तो फंक्शन एक सेट ऑफ लाइंस है, यहाँ पर कुछ लाइंस लिखी हुई है, ठीक है, यहाँ से ये कुछ वैल्यू ले सकता है, है ना, इसको हम लोग कहते हैं ये फंक्शन का इनपुट है ये, जिसको इनपुट वर्ड तो सही नहीं रहता क्योंकि इनपुट जनरली हम लोग हार्डवेयर के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर जो वर्ड यूज़ करेंगे वो है पैरामीटर। क्या यूज़ करेंगे? पैरामीटर। तो पैरामीटर कुछ नहीं है, किसी फंक्शन को काम करने के लिए अगर कोई वैल्यू चाहिए वो कहलाती है पैरामीटर। तो ये सर कोई फंक्शन मैंने बनाया है जिसको काम करने के लिए कुछ वैल्यू चाहिए होगी तो वो वैल्यू क्या कहलाएगी? पैरामीटर। तो पैरामीटर यहाँ से वो कुछ ले सकता है, यहाँ पर वो उसको परफॉर्म करेगा, उस पर जो पैरामीटर उसने लिए है, जो वैल्यू उस पर लिए उस पर ये काम करेगा और उसके बाद में आपको क्या दे देगा? आउटपुट दे देगा। तो आउटपुट नहीं बोलेंगे इसको हम लोग जनरली, क्योंकि आउटपुट का यूज़, वर्ड का यूज़ हम लोग कहीं कंप्यूटर में कहीं और करते हैं, तो इसको हम लोग बोलेंगे रिटर्न करना। क्या करना? रिटर्न करना। तो कोई भी फंक्शन जो है वो कुछ वैल्यू ले सकता है, काम करेगा और रिटर्न देगा। ओके, जैसे कि फंक्शन कैसे बनाते हैं पाइथन के अंदर वो भी मैं आपको बता देता हूँ। फंक्शन बनाने के लिए क्या करना होता है दोस्तों, आपको यहाँ पर एक नाम लिखना पड़ता है, जैसे कि मैंने नाम लिख दिया प्रिंट, और फिर आगे स्पेसिफाई करना पड़ता है कि आपको किस किस तरह की वैल्यू चाहिए। पैरामीटर यहाँ पर स्पेसिफाई करेंगे, ठीक है, और फिर यहाँ पर लगाएंगे कॉलन और यहाँ पर वो लिख देंगे लाइंस जो कि हमें चाहिए। ओके, और इससे पहले लिखना पड़ेगा डिफाइन।
क्या लिखना पड़ेगा? डिफाइन और फिर यहाँ पर हम लोग चाहें तो उसका रिटर्न टाइप लिखेंगे भी किस तरह की वैल्यू रिटर्न करता है। तो डेफ जो कीवर्ड है वो इसको हम लोग कहते हैं डिफाइन। ये पाइथन को बताता है कि भाई फंक्शन बनने वाला है, फंक्शन का नाम ये रहेगा, फंक्शन को काम करने के लिए इस तरह की वैल्यू चाहिए होगी, इस तरह के पैरामीटर चाहिए होंगे। पैरामीटर लेने के बाद में यहाँ पर जो भी काम हो जाएगा, और अगर कोई फंक्शन है जो कुछ चाहे तो रिटर्न भी कर सकता है, कैसे काम करने के बाद में वो किस तरह की वैल्यू रिटर्न करता है। ठीक है, तो ये हमारे किसी भी फंक्शन का आर्किटेक्चर ऐसे ही रहता है। तो इस लाइन को, ये जो पहली लाइन है, इस लाइन को हम लोग कहते हैं सिग्नेचर। क्या बोलते हैं? सिग्नेचर, जिसमें फंक्शन के बारे में सारी जानकारी मिल जाती है सिवाय काम को छोड़कर। तो काम तो अंदर लिखते हैं हम लोग, बाकी ये बता देगा फंक्शन का नाम क्या है, इसमें क्या क्या तरह की पैरामीटर या मतलब क्या क्या तरह की वैल्यू आपको चाहिए, और काम करने के बाद में ये आपको क्या रिटर्न करेगा, ये भी बताते थे हम लोग। तो ये चीज़ कहलाती है सिग्नेचर। क्या कहलाती है? Signature, signature of function. तो अब बड़ी बात यह है कि ये जो फंक्शन है दोस्तों वो हम लोग भी बना सकते हैं। ठीक है, मैं इसको आगे मैं आगे बढ़ाता हूँ। बात करते हैं फंक्शन in Python. तो पाइथन में फंक्शन दो तरह के होते हैं। कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं जिसको हम लोग क्रिएट करते हैं, उसे कहते हैं यूजर डिफाइंड फंक्शन। क्या कहते हैं? User defined function. Okay, अब ये यूजर डिफाइंड फंक्शन जो होंगे इसको बनाने की जिम्मेदारी यूजर की होगी। ओके, और कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं जो कि बन बनाए मिलते हैं, हमें उनको बनाने की जरूरत नहीं, हमें सिर्फ उनको यूज़ करना है। जबकि यूजर डिफाइंड फंक्शन को आपको क्रिएट भी करना होता है, जिसको हम लोग कहते हैं डिफाइन भी करना होता है, और उसको यूज़ करना होता है। यूज़ को बोलते हैं कॉल करना। तो सर फंक्शन को यूज़ में लेते हैं उसको हम लोग टेक्निकली बोलते हैं कॉल कर रहे हैं। तो डिफाइन भी हम लोग करेंगे, कॉल भी हम लोग करेंगे। वहीं मैं अगर बात करूँ तो कुछ ऐसे फंक्शन हैं जो कि बन बनाए आपको मिलेंगे। इसके फंक्शन को हम लोग कहते हैं प्री डिफाइंड फंक्शन या इनबिल्ट फंक्शन। तो काफ़ी ऑथर्स को प्री डिफाइंड फंक्शन कहते हैं, काफ़ी उसको इनबिल्ट फंक्शन कहते हैं, हाँ या ना, इनबिल्ट फंक्शन। तो ऐसे फंक्शन जो है वो आपको बन बनाए मिलते हैं, मतलब आपको उनको बनाने की जरूरत नहीं, उनको डिफाइन करने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे फंक्शन को हम लोग डिफाइन नहीं करेंगे, बस इनको हम लोग कॉल कर कर क्या करेंगे, यूज में लेंगे। क्या करेंगे, यूज में लेंगे। तो आप जब किसी भी फंक्शन को यूज में लेते हो तो उसको कॉल करना पड़ता है। कॉल का मतलब उसका नाम लिखना पड़ता है। ओके, अब मैं फ्यूचर में आपको सिखाऊंगा कि यूजर डिफाइंड फंक्शन कैसे काम करते हैं। ओके, चलिए मैं आपको एक छोटा सा एक डेमो देकर दिखा देता हूँ ताकि आपको प्रिंट के बारे में थोड़ी सी जानकारी मिल जाए। तो चलते मैं अपने प्रोग्राम के अंदर, मैं ये पूरा एक फंक्शन के थ्रू काम करूंगा। ठीक है, अब देखिएगा ध्यान से। तो चलिए मैं आपको एक डेमो देख के दिखाता हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पे लिखूंगा डिफाइन, फिर हमने यहाँ पे लिखा फंक्शन का नाम, जैसे मानो कि मैंने लिखा सम। तो कोई भी नंबर को सम करना है तो आपको दो वैल्यू तो चाहिए होगी, तो वो दोनों वैल्यू मैंने ए और बी मान लिया अभी के लिए। ठीक है, और यहाँ पर हम लोग लगाएंगे कॉलन और यहाँ पर हम दोनों को वैल्यू को ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सी लिया, सी में दोनों को ऐड कर कर जो भी इसका रिजल्ट होगा सी में डाल दिया और फिर बाद में मैंने सी को प्रिंट कर दिया। ठीक है भाई, तो ये जो फंक्शन है दोस्तों ये बनकर रेडी है। इसको कहते हैं डिफाइन करना, फंक्शन को बनाना। ये मैंने बना तो दिया है लेकिन इसको मैंने यूज़ नहीं किया है। तो जब मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो आपको कुछ दिखाई नहीं देगा क्योंकि यहाँ पर मैंने कुछ किया ही नहीं है। ठीक है भाई, यहाँ पर कुछ नहीं हो रहा है, ये एरर है, तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं लिखना है।
तो इस फंक्शन को जब करेंगे तो आपको आउटपुट कुछ नहीं दिखाई देगा। क्यों नहीं दिखाई देगा? क्योंकि सर हमने इस फंक्शन को अभी चलाया नहीं है, इस फंक्शन को हमने अभी तक चलाया नहीं है। तो चलाने के लिए उसका नाम लिखना पड़ता है, नाम, और आगे ब्रैकेट लगाने पड़ते हैं, क्योंकि खाली जो नाम है दोस्तों वो कंसिडर किया जाता है एज अ रेफरेंस। तो मैं चाहता हूँ ये रेफरेंस ना बने, वेरिएबल ना बने, ये एक फंक्शन बने और इसको मैं चलाता हूँ, ठीक है। तो जैसे चलाऊंगा ये एरर दे देगा। क्यों दे देगा एरर? ठीक है, जैसे हमने लिखा, ये देखो एरर आ गया ना, एरर ये आ रही है। आप एरर को ध्यान से देखिए, ये कह रहा है कि भाई सम जो है इसमें दो आर्ग्यूमेंट है या फिर दो चीज़ें इसको मांग रहा है ए और बी की, और जो कि आप इसको पास नहीं कर रहे हो। तो ये जो चीज़ है, ये जो ये वाला, इसको कहते हैं सिग्नेचर ऑफ फंक्शन। क्या बोलते हैं दोस्तों? सिग्नेचर ऑफ फंक्शन बोलते हैं। इसका मतलब है इसको बोलते हैं फंक्शन का नेम और ये बोलते हैं फंक्शन के आर्ग्यूमेंट या पैरामीटर। तो इसको काम करने के लिए फंक्शन को जब इसको आवाज़ देंगे, जब इसको यूज़ करेंगे, तो इसको दो वैल्यू चाहिए, एक तो ए और एक बी की फॉर्म में, ओके। और आप जब इसको यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पर कोई वैल्यू भेज ही नहीं रहे। तो जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ टू कॉमा थ्री, इसका मतलब है यहाँ से ये चीज़ इसको कॉल करेगी और साथ में ये जो टू है ये भेज देगी ए में और थ्री किस में भेज देगा, बी में। फिर ये जैसे इस फंक्शन को ये दोनों वैल्यू मिल जाएगी तो उसको क्या कर देगा, प्रिंट कर देगा। तो इसको मैं चला कर देखता हूँ, आपको इस बार आंसर फाइव मिलने वाला है। तो देखिए दोस्तों आपको क्या मिल गया, फाइव मिल गया। इसका मतलब ये जो फंक्शन है ये हमने यहाँ पर डिफाइन किया है और उसको हमने यहाँ पर यूज़ किया, मतलब कॉल किया है, ओके। नाउ तो कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं, ये जो फंक्शन है सब ये हमारा फंक्शन है, इसे बोलते हैं यूजर डिफाइंड फंक्शन, क्योंकि हमने इसको डिफाइन किया है। वहीं मैं बात करता हूँ ऐसे फंक्शन की जैसे कि प्रिंट, प्रिंट की मैं बात करता हूँ, है ना। तो print function के लिए आपको यहाँ पर कुछ बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये बना बनाया मिलता है, आपको सीधा इसको यूज़ करना है, मतलब सीधा कॉल करना है। तो चलते हैं हमारी स्लाइड पर, और हमने यहाँ पर लिखा है कि ये जो प्रिंट अंदर बना हुआ है उसका सिग्नेचर कुछ इस तरह से होता है कि ये आपको प्रिंट लिखना है। इसके अंदर आपको एक तो कंपोनेंट मिलता है जिसको हम लोग कहते हैं ऑब्जेक्ट या स्ट्रिंग, फिर एक होता है सेपरेटर, एक होता है एंड, और एक होता है फाइल, और एक होता है फ्लश। तो ये पांच चीज़ें लिखी हुई है, और आप चाहें तो पांचों के पांचों सप्लाई कर सकते हो जब इसको आप कॉल करेंगे, या फिर ये सब चीज़ें जो है बाकी वाली ये ऑप्शनल है, चाहे तो उसको छोड़ भी सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा प्रिंट इस तरह से बनाया गया है कि प्रिंट को जब यूज़ करेंगे आप तो ये उसका प्रॉपर डिक्लेरेशन हो गया या प्रॉपर उसका सिग्नेचर हो गया। जैसे कि हमने यहाँ पर ये बताया था कि यहाँ पर इस प्रोग्राम के अंदर जहाँ से देखिएगा ये इसका सिग्नेचर कहलाता है। क्या कहलाता है इसका? सिग्नेचर। और सिग्नेचर के अकॉर्डिंग ही हमें यहाँ पर फिर यूज़ करना पड़ता है, ओके। तो ये जो सिग्नेचर है ये वाला, इसके अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे। अगर मैंने सिग्नेचर के अंदर कुछ यहाँ पर छोड़ दिया है, ठीक है, तो ये एरर देना शुरू कर देगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ कंपलसरी है दोस्तों। तो ये एरर दे रहा है, ठीक है भाई, क्योंकि ये दोनों चीज़ कंपलसरी मैंने लिखी है तो इसको दोनों चीज़ मिलनी चाहिए। लेकिन अगर मैं प्रिंट की बात करूँ तो प्रिंट के अंदर ये जो चीज़ है वो ऑप्शनल है, आप चाहें तो लिखें चाहे तो छोड़ दें। तो ये हो गया हमारा प्रिंट का सिग्नेचर। और प्रिंट को यूज़ कैसे करते हैं आपको बनाने की जरूरत नहीं है, ये एक प्री डिफाइंड फंक्शन है दोस्तों। कैसा फंक्शन है? प्री डिफाइंड फंक्शन है, आपको बनाने की जरूरत नहीं, आपको सीधा उसको कॉल करना है।
ओके, तो कॉल कैसे करते हैं? कॉल करने के लिए आपको सिर्फ लिखना पड़ता है फंक्शन का नाम और आगे ब्रैकेट लगाना पड़ता है, अंदर कुछ पास करने का चलेगा, क्योंकि ये सब के सब क्या है, ऑप्शनल है। सब क्या है चीज़ है, ये ऑप्शनल चीज़ है, इसलिए आप इसको छोड़ सकते हो। अब इनको ऑप्शनल कैसे बनाया जाता है ये मैं आपको फ्यूचर में जब खुद के फंक्शन बनाना सीखेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि ये चीज़ें जो है पैरामीटर या आर्गूमेंट, इसको ऑप्शनल कैसे बनाएं हमारे खुद के फंक्शन के अंदर, वो बात की बात करेंगे। तो बात कर रहे हैं, हमारे पास दो तरह के फंक्शन होते हैं, प्री डिफाइन जिसको हम डिफाइन नहीं करते, सीधा उनको कॉल करके उनको यूज़ में लेते हैं दोस्तों। तो प्रिंट भी क्या है, एक प्री डिफाइंड फंक्शन है जिसको इस तरह से बनाया गया है, ये आपको याद होना चाहिए क्योंकि आपने नहीं बनाया, आप उसको सिर्फ यूज़ करते हो। और जब ये प्रिंट अपना काम कर लेगा तो काम करने के बाद में आपको क्या देगा, कुछ नहीं देगा। क्या देगा, कुछ नहीं देगा, रिटर्न कुछ नहीं करता ये, सिर्फ इसका जो काम है वो प्रिंट वाला काम करेगा, उसके बाद में चुपचाप बैठ जाएगा। तो फंक्शन को यूज़ करने के लिए इसको कॉल करना पड़ता है। तो हम लोग चलेंगे अपने प्रोग्राम के अंदर और यहाँ पर सबसे पहले को कॉल करेंगे फंक्शन को। ये देखो, ये मैंने कॉल किया है, हालांकि मैंने बनाया नहीं है लेकिन मैंने इसको कॉल किया है। इस प्रोग्राम को चलाते हैं और देखते हैं कि आउटपुट पर क्या आता है। ठीक है दोस्तों, तो आउटपुट पर आपको यहाँ पर एक ब्लैंक लाइन दिख रही है, तो ये वाला एक ब्लैंक लाइन लिख रहा है। अब मैं इसके अंदर लिखता हूँ, सपोज करो हेलो, तो ये हमारा हेलो लिख देगा, हेलो इंडिया, आप समझ रहे हो ना, तो ये हमारा हेलो इंडिया लिख देगा। इसका मतलब प्रिंट में जो भी लिखेंगे यहाँ पर पैरामीटर में, तो प्रिंट जो फंक्शन है अंदर की तरफ जो बना हुआ वो उस चीज़ को क्या कर देगा, प्रिंट कर देगा। ओके, और प्रिंट करके हमारे जो कंसोल है उस पर दिखा देगा। करेक्ट है यहाँ तक? तो अभी तो कंसोल हम लोग देख नहीं रहे, अभी तो हम सिर्फ टेस्टिंग के लिए अपना ये देख रहे हैं जिसको हम लोग कहते हैं शेल। तो ये टेस्टिंग के लिए हमें बता रहा है कि भाई जब आप यूजर जब उसको यूज़ करेगा तो यूजर को क्या दिखाई देगा, यूजर को ये दिखाई देगा। तो ये टेस्टिंग पर्पज से यूज़ कर रहे हैं, यूजर को ये चीज़ नहीं देते हम लोग, याद रखिएगा आप। काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि सर यूजर ऐसे काम करने वाला है। नहीं दोस्तों, यूजर ऐसे काम करने वाला नहीं है, ये सिर्फ आपको टेस्टिंग पर्पज से दिया गया है ताकि आपको पता चले जब प्रोग्राम बनाते समय कि आपका प्रोग्राम कैसे बिहेव कर रहा है, कैसा इनपुट ले रहा है, क्या आउटपुट दिखा रहा है, इसके लिए ये शेल दिया गया है। एक्चुअली में आपको ये शेल नहीं मिलेगा जब यूजर को हम लोग डिलीवर करेंगे तब। तो ये print function कैसे लिख सकते हैं, क्या-क्या लिख सकते हैं, इसमें किस तरह से हमें काम कर सकते हैं, ये सब चीज़ें हम लोग सीखने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं, print function देखते हैं कि और क्या अवेलेबल है हमारे लिए। तो दोस्तों ये जो पैरामीटर हमको दिखाई दे रहे हैं, ये पांचों जो पैरामीटर है, इन्हीं का अगर आप यूज़ करना सीख जाए तो आई थिंक आपको सारी के सारे प्रिंट के बारे में नॉलेज हो जाएगी। और प्रिंट के कैसे करते हैं, क्या हमें फॉर्मेट करना है, किस तरह से हमें आउटपुट देखना है, सारी फैसिलिटी आपको मिल जाती है। ये जो पांचों है दोस्तों, इनमें से कुछ तो है ऑप्शनल और कुछ है कंपलसरी। तो देखते हैं इनके पहले पैरामीटर समझ लेते हैं, फिर इसके बाद में हम लोग शुरू करेंगे कि प्रिंट में क्या-क्या हो सकता है और कैसे काम हो सकता है। तो जो पांचों है दोस्तों, उसमें से पहला है ऑब्जेक्ट वाला पोर्शन, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर प्रिंट के अंदर पांच ऑप्शन होते हैं, जिसमें से पहला है ऑब्जेक्ट वाला।
यहाँ पर ऑब्जेक्ट जो है दोस्तों, यहाँ पर किसी भी तरह का आप ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं। आप यहाँ पर कोई इंटीजर लिख सकते हैं, फ्लोट लिख सकते हैं, स्ट्रिंग लिख सकते हैं, या कुछ और अगर आपको समझ में आता है तो और भी आप लिख सकते हैं। और कितने भी ऑब्जेक्ट आ सकते हैं, और जितने ऑब्जेक्ट अगर आपको लिखने हैं तो आप उनके बीच कॉमा का यूज़ करेंगे, अदरवाइज वो ऑब्जेक्ट एक ही माना जाएगा। ओके, और जब कभी भी ये प्रिंट होने वाला होगा हमारे इंटरफेस पर या स्क्रीन के ऊपर, तब ये क्या करेगा, पहले कन्वर्ट करेगा उसको स्ट्रिंग के अंदर इन ऑब्जेक्ट को, और बाद में इसको करेगा प्रिंट। इसका कहने का मतलब है कि प्रिंट होने से पहले वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट होगा, उसके बाद में ये प्रिंट होगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया है कि यहाँ पर हम लोग बहुत सारे ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं और हर ऑब्जेक्ट के अलग अलग ऑब्जेक्ट बताने के लिए आपको कॉमा का यूज़ करना है। तो पहले तो मैं आपको ये समझाता हूँ कि कौन कौन से ऑब्जेक्ट आप लोग लिख सकते हैं अभी तक, ठीक है भाई। तो चलते हैं हम अपने प्रोग्राम की तरफ और यहाँ बात करते हैं। इसको मैं एक बार बंद कर देता हूँ एक्स्ट्रा वाले को, ओके। और यहाँ हम लोग बात करेंगे कि सर मैं लिखता हूँ प्रिंट, इसके अंदर मैं कोई इंटीजर लिख सकता हूँ। आप देखिएगा टू लिखेंगे तो टू प्रिंट हो जाएगा, ओके। और आप चाहें तो यहाँ पर आप यहाँ पर टू पॉइंट थ्री लिख सकते हैं, फ्लोट लिख सकते हैं यहाँ पर, तो फ्लोट प्रिंट हो जाएगा। इसको मैं साइड में ले जाता हूँ यार, ठीक है। आप यहाँ पर स्ट्रिंग लिख सकते हैं जैसे कि हेलो, ठीक है। आप कोई भी ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आप अगर मल्टीपल ऑब्जेक्ट लिखना चाहते हैं तो कॉमा का यूज़ करेंगे। तो दोस्तों हेलो हो गया, एक हो गया हाई, ठीक है भाई। इस तरह से आप दो यहाँ पर ऑब्जेक्ट लिख रहे हैं और दोनों को आपने कॉमा से बताया है। तो यहाँ पर आपको ये समझना होगा कि यहाँ पर हम लोग कोई भी ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं, लेकिन कोई भी ऑब्जेक्ट लिखें, जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ सपोज करो टू या फिर ट्वेंटी थ्री, तो ये प्रिंट होने से पहले ट्वेंटी थ्री कन्वर्ट होगा स्ट्रिंग में, फिर इसके बाद में ये प्रिंट होगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर ये जो एज ए प्रिंट हुआ है वो एज ए स्ट्रिंग प्रिंट हुआ है। क्लियर? चलिए, तो ये आपको दिखता नहीं है और आपको उसको कंट्रोल भी नहीं करना है, रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपको बस अपना ऑब्जेक्ट लिखना है और खुद ब खुद ये जो प्रिंट फंक्शन है उसको स्ट्रिंग बनाकर उसको प्रिंट करने वाला है। तो आपको उसकी हेडेक बिल्कुल ही लेनी, ये काम ये खुद ब खुद करेगा, हमें कुछ नहीं करना उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने के लिए। ओके, तो ये काम हमने यहाँ पर समझ लिया है। चलते हैं दूसरे पैरामीटर को समझते हैं। दूसरा पैरामीटर ये कहता है कि अगर आपने ऑब्जेक्ट बहुत सारे दिए हैं तो सारे ऑब्जेक्ट कैसे सेपरेट होंगे? सेपरेटर से। कैसे सेपरेट होंगे? सेपरेटर के, जिसके लिए हमें लिखना पड़ता है सेप। तो सेप लिखकर हम लोग बता सकते हैं कि भाई दो ऑब्जेक्ट के बीच में किस तरह से उनको सेपरेट करना है। ओके, तो how to separate these object, है ना, ये जो ऑब्जेक्ट हम लोग यहाँ पर लिख रहे हैं मल्टीपल ऑब्जेक्ट, उस समय सेपरेटर काम आएगा। अगर आपने एक ऑब्जेक्ट लिखा है तो सेपरेटर काम में नहीं आएगा। तो आप अपने हिसाब से सेपरेटर सेट कर सकते हैं। और अगर आपने सेपरेटर सेट नहीं किया है, if there is no more than one, ठीक है, तो अगर आपके पास में एक से ज़्यादा नहीं हुए तो सेपरेटर काम नहीं आएगा। और अगर आप चाहते हैं कि दो लिखें और सेपरेटर को कंट्रोल करना चाहते हैं तो आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपने छोड़ दिया तो डिफ़ॉल्ट होता है स्पेस वाला। क्या होता है दोस्तों? स्पेस वाला डिफ़ॉल्ट होता है। अब आपको सर ये समझ में नहीं आ रहा है, तो चलिए मैं आपको प्रोग्राम से थ्रू समझा देता हूँ, ठीक है। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर और मैंने यहाँ पर लिखे हैं दो ऑब्जेक्ट, ठीक है। चाहे तो मैं दोनों सेम लिखूँ, चाहे तो दोनों डिफरेंट लिखूँ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं यहाँ लिखता हूँ हेलो इंडिया हेलो, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ सपोज करो टू। तो यहाँ पर एक्चुअली में दो ऑब्जेक्ट है दोस्तों, आपको दोनों ऑब्जेक्ट जब इसको यूज करेंगे तो ये दोनों ऑब्जेक्ट आप देख रहे हैं कि यहाँ पर स्पेस के थ्रू सेपरेट हुए हैं। ये स्पेस के थ्रू क्या हुए, सेपरेट हुए हैं। क्यों हुए? क्योंकि आपने सेपरेटर लिखा नहीं, तो बाय डिफॉल्ट जो सेपरेटर सेट होगा, बाय डिफॉल्ट का मतलब है अगर आप कुछ नहीं करते हो तो बाय डिफॉल्ट वो ऐसा सेट करेगा। इसका मतलब आंसर अभी भी मेरा सेम सेट आएगा जैसे ऊपर आया था, एग्जैक्टली सेम आउटपुट नीचे भी आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर मैंने मैनुअली सेट किया है। तो हम लोग उसको अगर ऐसे ही सेट करना था तो छोड़ देते हैं हम लोग, ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन मैनुअली सेट करने का मतलब ये है कि आप अपने हिसाब से कुछ सेट करें, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको लिख रहा हूँ और मैंने सेट किया कि भाई दोनों जब प्रिंट होंगे ऑब्जेक्ट, पहला वाला ऑब्जेक्ट हेलो है, दूसरा वाला टू है, जब दोनों प्रिंट होंगे तो दोनों को सेपरेट किससे करेंगे हम लोग, एट द रेट से करेंगे। तो चला के देखते हैं उसको और आपको आउटपुट यहाँ पर दिखाई देगा। तो ये देखिएगा दोनों ऑब्जेक्ट प्रिंट हुए हैं और दोनों आपस में किस तरह से सेपरेट हुए हैं, एट द रेट से सेपरेट किए गए। तो जरूरी नहीं यहाँ पर हम लोग एक करेक्टर लिखे, हम लोग यहाँ पर कुछ और भी लिख सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर स्पेस दे सकते हैं, हम लोग यहाँ पर and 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 जो आपको समझ में आता है वो उससे आप सेपरेट कर सकते हैं। तो आप देखेंगे ये पहला ऑब्जेक्ट प्रिंट हुआ, दूसरा ऑब्जेक्ट प्रिंट हुआ और दोनों को सेपरेट हमने किससे किया है, इस वाली चीज़ से हमने सेपरेट करके देखा है। और अगर आप सेपरेट नहीं करते हो तो बाय डिफॉल्ट सेपरेटर जो होगा वो स्पेस होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग सेपरेटर का यूज़ करते हैं। तो कोई स्पेस आ गया, आप कहते हो नहीं सर मुझे तो स्पेस देखने ही नहीं है, दोनों हेलो और टू दोनों चिपके हुए दिखाई देने चाहिए, तो उसके लिए आपको यहाँ से हटा दीजिए स्पेस, ठीक है। इसको रन कीजिएगा तो ये दोनों आपको चिपके हुए दिखाई देंगे, दोनों आपस में एक दूसरे से अटैच होते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सेपरेटर क्या यूज़ किया, कुछ नहीं। तो बाय डिफॉल्ट सेपरेटर क्या रहता है दोस्तों, स्पेस रहता है, इसका आपको ध्यान रखना है। ओके, आप चाहे तो उसको यूज़ कर सकते हो, चाहे तो उसको छोड़ सकते हैं, क्योंकि ये ऑप्शनल है, ठीक है। जब कोई चीज़ हम लोग छोड़ देते हैं तो बाय डिफॉल्ट क्या सेट होगी, कि बाय डिफॉल्ट जो यहाँ पर है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि बाय डिफॉल्ट या जिसको हम लोग डिफॉल्ट कहते हैं वो सेट ये वाली होगी। क्लियर। अब बात करते हैं तीसरे पैरामीटर की, और तीसरा पैरामीटर आपको ये समझाएगा कि भाई आफ्टर प्रिंटिंग हमें क्या करना है, what to print at the end. End होने पर जब प्रिंट अपना काम पूरा कर जाएगा, उसके बाद में एंड हो गया प्रिंट, तब हमें क्या करना है। ओके, अगर हम लोग चाहें तो वो करवा सकते हैं यहाँ पर एंड को यूज़ करते हुए, इस पैरामीटर को यूज़ करते हुए। और अगर आपने यहाँ पर छोड़ा है, आपने एंड नहीं लिखा है, तो बाय डिफॉल्ट वो जो होगा वो इससे सेट हो जाएगा एंड। मतलब जब आप लोग को छोड़ देते हो तो लास्ट में ये लिखा जाता है, ये वो ऑटोमेटिक लिख देगा पाइथन हमारे लिए, इसे कहते हैं डिफॉल्ट। क्या कहते हैं दोस्तों, डिफॉल्ट ये वाला हो जाएगा, जो कि आपके न्यू लाइन के लिए रेस्पॉन्सिबल है। किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है, न्यू लाइन के लिए। और आप चाहें तो आप इसके जगह कुछ और भी लिख सकते हो अगर आप इस पैरामीटर का यूज़ करते हैं। कैसे करते हैं, चलिए मैं इसको आपको थोड़ा सा दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर मैंने लिखा यहाँ पर एंड एंड और एंड किससे हो, मैं चाहता हूँ एंड हो मेरा एट द रेट पर। तो आफ्टर प्रिंटिंग आपको एट द रेट दिखाई देगा दोस्तों। आफ्टर प्रिंटिंग आपको क्या दिखाई दे रहा है, एट द रेट दिखाई दे रहा है, है ना भाई। तो प्रिंट होने के बाद हमें एट द रेट दिखाई देना है। या अगर आप कुछ नहीं लिखते हो तो बाय डिफॉल्ट वो ऐसा सेट करेगा। इसका मतलब प्रिंट होने के बाद आपको क्या दिखाई देगा, प्रिंट होने के बाद आपको न्यू लाइन दिखाई देगी, आप लोग नीचे आ जाएंगे। आपको ऐसा दिख नहीं रही है, कोई बात नहीं, इसको मामले इसके लिए हमें दो प्रिंट का यूज़ करना पड़ेगा इसको समझने के लिए। तो मैं एक तो लिखता हूँ हेलो, ठीक है, और एक मैं लिखता हूँ हाई लिख देता हूँ, ठीक है भाई, हाई, ओके। तो इसका आउटपुट देखिएगा आप, तो पहले तो हेलो प्रिंट होगा, फिर टू प्रिंट होगा, उसके बाद में न्यू लाइन मतलब नेक्स्ट लाइन में आपको हाई प्रिंट होगा, देखिएगा आप, है ना भाई। और आप कहते हो सर मुझे ये दोनों लाइन के बीच में, इसके वाले बीच में और इसके बीच में मुझे ये नहीं डालना है, ठीक है, तो आप चाहें तो उसको एट द रेट लगा दें। तो पहले लाइन जो है हेलो टू के बाद में एट द रेट पर खत्म हो जाएगी और अगली बार तो इसी से प्रिंट होना शुरू होगा। ये देखिए वहीं से शुरू होगा प्रिंट, क्योंकि आपने न्यू लाइन दी नहीं है। तो न्यू लाइन के लिए हमें बैकस्लैश एन लिखना पड़ता है। अगर आप लोग नहीं लिखेंगे तो भी वो बैकस्लैश एन लिखेगा, इसी वजह से इसको कहा जाता है डिफ़ॉल्ट, ठीक है। तो यहाँ आपको डिफ़ॉल्ट भी समझना पड़ेगा दोस्तों कि किसका डिफ़ॉल्ट क्या होता है। चलिए, तो ये आपको तीनों चीज़ समझ में आ गई है। चौथी चीज़ जो है दोस्तों वो है फाइल। फाइल का मतलब ये है कि प्रिंट किस पर प्रिंट करेगा, ओके। तो यहाँ पर जो भी ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पर दिखाने हैं, तो बाय डिफॉल्ट जो हमारे पास में होगा वो होगा system dot S T D out, मतलब sys dot S T D out का मतलब होता है स्टैंडर्ड मॉनिटर। तो दोस्तों जो हमारा मॉनिटर होता है उसको हम लोग पाइथन के अंदर sys dot S T D out को यूज़ करते हुए बनाते हैं। इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि आपने अगर यहाँ पर ये नहीं बताया प्रिंट को कि भाई प्रिंट तुझे जाकर कहाँ प्रिंट करना है, तो वो उस केस में कहाँ जाकर प्रिंट करेगा, वो वो जाकर प्रिंट करेगा। यहाँ पर मैं कॉमा लगाऊंगा, ठीक है, और वो जाकर प्रिंट कर देगा sys dot S T D out पर। ये आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, और ये खुद ब खुद वहाँ जाकर प्रिंट कर देगा। ये बाय डिफ़ॉल्ट यही सेट होगा। बाय डिफ़ॉल्ट मतलब जब आप नहीं लिखते हो तो ये वो सेट कर देगा, ओके। और लेकिन जब आपने लिखा है, यहाँ ध्यान से सुनिएगा, अगर आपने ये लिखा है, ओके, तो ये आपको देगा एरर, क्योंकि इससे पहले आपको यहाँ पर एक चीज़ ये भी इंक्लूड करनी पड़ेगी, इंपोर्ट, इंपोर्ट सिस, ठीक है। अब आपका ये काम चलेगा, ओके। तो इतना ना कर कर अगर इसको हम लोग खाली छोड़ देते हैं दोस्तों तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ना भाई। तो आपको सर इसका यूज़ हम लोग कब करेंगे, इसका यूज़ हम लोग तब करेंगे दोस्तों, मान लो कि मैंने, मुझे जो भी मेरा रिजल्ट आ रहा है उसको मॉनिटर पर भेजने के बजाय मुझे इसको फाइल में भेजना है, तो मैं यहाँ पर उस फाइल का नाम लिख दूंगा तो उस फाइल में डाल देगा और वो प्रिंट नहीं करेगा दोस्तों। इसका प्रोग्राम मैं आपको अभी आगे करके दिखाऊंगा कि इससे पहले आपको पता तो चले फाइल बनाते कैसे, उसके बाद में हम लोग उसका डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग कंट्रोल कर सकते हो कि भाई प्रिंटिंग कहाँ पर होगी, वो आप लोग फाइल से बता सकते हो। और अगर आपने नहीं बताया यहाँ पर तो बाय डिफॉल्ट ये होगा मॉनिटर, जिसको हम लोग sys dot S T D out से जानते हैं, ओके।
चलिए अब और क्या पैरामीटर है दोस्तों, एक पैरामीटर और होता है फ्लश। अब ये बिल्कुल फ्लश वैसे ही होता है जैसे हमारे बाथरूम में जो कम्बोर्ड होते हैं उसमें जो फ्लश लगे हुए नहीं होते हैं, वही फ्लश यहाँ पर काम आता है। ये फ्लश करता कैसा है, इसकी मैं आपके प्रोग्राम बना के आपको सिखाऊंगा कि फ्लश का यूज़ कैसे करते हैं। तो फ्लश की जगह हम लोग लिख सकते हैं ट्रू और फॉल्स। फ्लश में हम लोग क्या डाल सकते हैं, ट्रू या फॉल्स। कैसे डाल सकते हैं, सपोज करो मैंने यहाँ लिख दिया फ्लश, ओके, आप यहाँ पर ट्रू कर सकते हैं, ओके, हालांकि आपको आउटपुट पे कोई फर्क दिखाई नहीं दे रहा है, तो यहाँ पर आप ट्रू कर सकते हैं और चाहे तो आप इसको फॉल्स भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आउटपुट पे कोई आपको दिखाई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इंटरनली ये बहुत कुछ चेंजेस करेगा। वो चेंजेस क्या होंगे, उनको कैसे कंट्रोल करेंगे, उसके लिए मैं आपको फ्लश अलग से ही पढ़ाऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो अभी तक हमने ये बात करी है कि भी हमारे पास में जो प्रिंट नाम का जो फंक्शन होता है उसमें हम लोग पांच तरह के आर्ग्यूमेंट या पैरामीटर दे सकते हैं। तो ये हमारा पैरामीटर्स है, या इसको आर्ग्यूमेंट भी कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर ये जो पैरामीटर है इसमें से अगर आप इनको छोड़ते हैं तो इनकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। तो अगर आपको ये पूरा नॉलेज है तो आप एक बेटर प्रिंट लिख सकते हैं, बेटर आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये पूरा क्लियर हुआ होगा कि ये जो प्रिंट क्या है, एक फंक्शन है। ये फंक्शन क्या करता है, प्रिंट करता है। कहाँ प्रिंट करता है, ये प्रिंट करेगा स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइस पर या कहीं और किसी फाइल में भी ये डाल सकता है कंटेंट। नहीं है तो अगर आप इसको चाहें तो खाली छोड़ते हैं तो ये बाय डिफ़ॉल्ट कहाँ डालेगा content, standard output device monitor, जिसको कि पाइथन के अंदर sys dot S T D out से रिप्रेजेंट किया जाता है स्टैंडर्ड आउटपुट स्ट्रीम, ठीक है भाई। इसकी भी चर्चा हम लोग फ्यूचर में करेंगे अच्छे से डिटेल में। तो मेन काम यह है कि ये जो भी मैसेज है उसको प्रिंट करता है और प्रिंट करने से पहले वो इंटरनल इसको स्ट्रीम में कन्वर्ट कर देगा। आपको इसको कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आप इसके लिए कोई हेडेक भी मत लीजिए, ये काम उसको करने दीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर जब प्रिंट रिटर्न अपना काम कर देता है तो ये कुछ रिटर्न नहीं करता दोस्तों। ऐसा फिक्स नहीं है कि दोस्तों कोई भी फंक्शन रिटर्न नहीं करेगा। कुछ फंक्शन होते हैं जो रिटर्न करते हैं, कुछ होते हैं जो कि रिटर्न नहीं करते हैं, ठीक है। तो अभी प्रिंट कुछ रिटर्न नहीं करेगा, ओके। और प्रिंट को यूज़ कैसे करते हैं उसके लिए आपको कॉलिंग करनी पड़ेगी। कॉलिंग के लिए हमें प्रिंट लिखना पड़ेगा, उसके अंदर आपको जो चाहें वो लिख सकते हैं। इन चीज़ों को आराम से डिसाइड कर लीजिए और लिख दीजिए, आपका प्रिंट हो जाएगा। तो इनके बारे में मैंने आपको छोटा छोटा आइडिया दे दिया। चलिए इस पर थोड़ी सी प्रैक्टिस करके देख लेते हैं, ठीक है। तो पहला हम लोग बात करेंगे कि how to print black line. Black line कैसे प्रिंट की जाती है, या फिर समझ लें कि ब्लैक लाइन को प्रिंट करने के लिए प्रिंट को किस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। तो चलते हैं, हम अपने प्रोग्राम से पूछ लेते हैं। यहाँ पर जाके लिखेंगे प्रिंट। जब आप इस तरह का प्रिंट लिखते हैं दोस्तों तो आपके पास में एक ब्लैंक लाइन आ जाती है। आपको सर यहाँ पर ब्लैंक लाइन आ गई है, आपको दोस्तों दिख नहीं रही है अच्छे से। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ प्रिंट, प्रिंट यहाँ पर मैं लिखता हूँ सपोज करो हेलो। तो पहला वाला तो हेलो प्रिंट करेगा और दूसरा वाला खाली प्रिंट लाइन प्रिंट करेगा और जो लास्ट वाला है वो हाई प्रिंट करेगा। तो इस तरह से आपको पता चल जाएगा कि सर पहले वाले ने हेलो प्रिंट किया है, दूसरे वाले ने ब्लैंक लाइन प्रिंट करी है, ओके।
और तीसरे वाले ने आपका क्या प्रिंट कर दिया है, तीसरे वाले ने प्रिंट कर दिया है हाई। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप अगर ब्लैंक लाइन इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप क्या लिखेंगे, प्रिंट लिखेंगे। चलिए, जब आप यहाँ पर प्रिंट लिखते हैं दोस्तों तो इंटरनली हमारा जो पाइथन है वो उसको कुछ इस तरह से देखता है। कैसे देखता है? वो कहता है कि भाई ऑब्जेक्ट तो हमारे पास में ये वाला रहेगा, ठीक है, नल स्ट्रिंग, और सेपरेटर हमारे पास में स्पेस वाला रहेगा, एंड न्यू लाइन रहेगा, फ़ाइल एस टी डी आउट रहेगी और फ्लश फॉल्स रहेगा। तो जब आप ऐसा लिखेंगे दोस्तों तो अल्टीमेटली हमारा प्रिंट उसको ऐसा पड़ता है। और यहाँ पर हमने कुछ सेट नहीं किया है तो ये बाकी वाले जो आइटम है, बाकी बाकी वाले जो पैरामीटर है, ये सब डिफ़ॉल्ट से सेट हो रहे हैं। इसका मतलब है कि सेपरेटर जो है वो डिफ़ॉल्ट सेट हो गया, एंड जो है वो डिफ़ॉल्ट से सेट हो गया। किस कहाँ जाएगा आउटपुट, मॉनिटर पर जाएगा, तो ये भी मॉनिटर हमारा डिफ़ॉल्ट सेट कर दिया उसने, और फ्लश भी इसने डिफ़ॉल्ट फॉल्स सेट कर दिया। ओके, तो यहाँ जब आप ऐसा लिखते हैं तो पाइथन उसको ऐसा समझते हैं। अगर आपको थोड़ा सा नॉलेज है तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं दोस्तों। तो मैं ये आपको लिख के दिखाता हूँ मैनुअली सारा का सारा। तो पहले तो मैंने खाली छोड़ दिया, फिर मैंने सेपरेटर ले लिया है कुछ नहीं, ठीक है, फिर मैंने एंड ले लिया है ये वाला बैक स्लैश एन, ओके, फिर मैंने ले ली है फाइल, फाइल फाइल मैंने ले ली है syst dot S T D out, और ये अगर मैं लिखता हूँ तो मुझे पहले एक लाइन लिखनी पड़ेगी मैनुअली, इंपोर्ट सिस, ठीक है भाई, ओके, ताकि हम लोग यहाँ पर सिस को काम ले सकें। और लास्ट में लिखते हैं फ्लश, ठीक है, क्या लिखते हैं फ्लश, जिसको हमने क्या करना पड़ेगा, फॉल्स करना पड़ेगा। तो सेम चीज़ होगी, पहले जो आउटपुट आ रहा था अभी भी आउटपुट वो आएगा, ठीक है। देखिए अब ये वाला पहले वाला आउटपुट था, ये अभी वाला आउटपुट है, पहले वाला भी ब्लैंक लाइन दे रहा था, अभी वाला भी ब्लैंक लाइन दे रहा है। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आपको अगर ब्लैंक लाइन लिखनी है तो आप ऐसे ही लिखिएगा, और लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि बिहाइंड द स्क्रीन वो उसको ऐसे ही कन्वर्ट करता है, इस वाले प्रिंट को इस तरह के प्रिंट में वो समझ कर कन्वर्ट करता है। ओके, जहाँ बाकी वाले जो पैरामीटर्स है, सारे के सारे पैरामीटर, उनकी वैल्यू क्या सेट होगी कि अगर हमने नहीं करी तो बाय डिफ़ॉल्ट सेट हो जाएगी, ये आपको समझना है। तो इंटरव्यू में क्वेश्चन ये पूछते हैं कि भाई इस लाइन का मतलब क्या है या इसके इक्विवेलेंट लाइन कौन सी हो सकती है, तो आप कहेंगे सर इसके इक्विवेलेंट लाइन ये वाली हो सकती है। क्लियर दोस्तों? तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि किस लाइन को किसके इक्विवेलेंट लिख सकते हैं हम लोग, क्योंकि जब हम लोग छोड़ देते हैं उस केस में पाइथन यहाँ पर कुछ ना कुछ जरूर लिखेगा। ओके, चलिए ये हमने चीज़ समझ ली। यहाँ पर आगे चलते हैं हम और बात करते हैं पहले के दोस्तों के स्ट्रिंग किस तरह से प्रिंट की जाती है। तो हमने पढ़े हैं कि हमारे पास में स्ट्रिंग नाम के ऑब्जेक्ट या स्ट्रिंग नाम की वैल्यू या स्ट्रिंग नाम का लिटरल होते हैं, उसको प्रिंट हम लोग कैसे करते हैं। चलिए तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, इसको मैं कुछ टाइम के लिए हटा देता हूँ और बात करते हैं प्रिंट। और अगर आपको जो भी स्ट्रिंग प्रिंट करनी है दोस्तों, आप इसको यहाँ पर स्ट्रिंग बना के उसको लिखिएगा, वो एज इट इज़ प्रिंट हो जाएगा। ये देखिएगा हेलो आंसर आ गया। और आप जानते हो कि इंटरनल इसको कैसा पड़ेगा, तो मैं इसको बता देता हूँ इंटरनल कैसे पड़ेगा। वो वो उसको पड़ेगा ऐसा प्रिंट प्रिंट, सबसे पहले तो वो लिख देगा हेलो, ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया।
ठीक है। फिर वो लिखेगा सेपरेटर, और सेपरेटर वो आपका कर देगा ये वाला। फिर वो करेगा एंड, एंड आपका वो कर देगा नल वाला, मतलब न्यू लाइन वाला, न्यू लाइन। फिर फाइल, फाइल भी सेट करेगा हमारा पाइथन, तो फाइल पाइथन क्या लिख देगा, file equal to syst dot syst dot S T D out, okay. और इसके लिए आपको ऊपर मैनुअली अगर आप लिख रहे हो तो इसको आपको क्या लिखना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा, इस लाइन को लिखना पड़ता है, ठीक है। और लास्ट में हम लोग लिख देंगे फ्लश, ठीक है। तो फ्लश को यहाँ पर लिख देंगे फॉल्स। तो दोस्तों ये दोनों लाइन एक दूसरे के एग्जैक्टली इक्विवेलेंट है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो अब मैं आपसे पूछता हूँ कि आप पहली लाइन को लिखना पसंद करेंगे या दूसरी लाइन को? तो हालांकि पूछना नहीं चाहिए क्योंकि आप लोग पहले जानते हैं कि सर फर्स्ट लाइन ज़्यादा ईजी है, बाकी जो पाइथन सेट कर रहा है वो करने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। तो मैं यहाँ पर आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ दोनों, ताकि दोनों के आंसर हेलो एग्जैक्टली सेम आपको दिखाई देंगे। तो आप यहाँ पर आउटपुट देख रहे हैं कि दोनों का आउटपुट एक जैसा दिखाई दे रहा है। ये लाइन इंटरनली इसी तरह से पढ़ी जाती है। तो फ़ायदा ये है कि हमें यहाँ तक लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम बस जब स्ट्रिंग को प्रिंट करना चाहेंगे तो हम लोग खाली इसको ये लिखेंगे, बाकी पाइथन के ऊपर छोड़ देंगे, ठीक है भाई दोस्तों। तो आई होप आपको मैंने ये समझा दिया कि ये दोनों लाइनें किस तरह से लिखी जाती है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं, पहले पैरामीटर को अच्छे से समझते हैं। वो पहला पैरामीटर ये कहता है कि भाई हम लोग यहाँ पर कोई भी ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट लिखा, मैं चाहूँ तो यहाँ पर कोई भी एक इंटीजर ऑब्जेक्ट या इंटीजर लीटर लिख दूँ तो ये टू प्रिंट कर देगा, ठीक है। और मैं चाहूँ तो यहाँ पर 2.3 एक फ्लोट लिखकर यहाँ पर मैं चाहूँगा तो फ्लोट को भी प्रिंट कर दूंगा। तो ये सब ऑब्जेक्ट लिख रहा हूँ उसके अंदर दोस्तों। तो यहाँ पर कोई भी ऑब्जेक्ट लिखा जा सकता है, आप उसकी टेंशन मत लीजिएगा। चलिए तो पहले तो हम लोग स्ट्रिंग के थ्रू आपको समझाएंगे और बताएंगे कैंपस में कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो मैं अब आपसे पूछता हूँ कि दोस्तों यहाँ पर मैंने कितने ऑब्जेक्ट लिखे हैं, ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन बहुत ही इजी है। यहाँ मैंने आपसे पूछा है कि यहाँ पर कितने ऑब्जेक्ट लिखे गए हैं। मोस्टली लोग कहेंगे सर यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट लिखे गए हैं, एक तो है हेलो और दूसरा है हाय, ठीक है। मैं यहाँ कहता हूँ कि ये एक ही ऑब्जेक्ट है। आप कहोगे सर आप कैसे कह सकते हो एक ऑब्जेक्ट है, क्योंकि दिख तो दो रहे हैं। दोस्तों पाइथन जो है वो एक लैंग्वेज और लैंग्वेज काम करती है रूल पर, और रूल ये है कि कोई भी चीज़ एक मानी जाएगी या दो मानी जाएगी तो जब तक उनको सेपरेट नहीं करेंगे हम लोग तब तक वो एक ही मानी जाती है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि ये पूरी चीज़ एक ही है, और अगर मैं इसके बीच कॉमा लगाता हूँ तो कॉमा का यूज़ है यहाँ पर सेपरेट करना, ओके। कॉमा का यूज़ क्या है कि यहाँ पर दोनों को सेपरेट करना। अब ये दो आइटम है और अब ये एक आइटम है, ठीक है। तो चलिए मैं इनके आपको साथ साथ इनको कंपेयर करके भी दिखाता रहता हूँ। प्रिंट मैंने लिख दिया, सपोज करो मैंने यहाँ पर लिख दिया इंडिया, ओके, या फिर आई, ओके, और यहाँ मैंने लिख दिया लव, ओके, और यहाँ मैंने लिख दिया इंडिया, या फिर बस सेम ही रखूँ ना, ज़्यादा अच्छा रहेगा, हेलो हेलो, और यहाँ मैंने लिख दिया हाई।
तो मैं बस ये कह रहा हूँ कि दोस्तों यहाँ पर आपने केवल एक ही ऑब्जेक्ट लिखा है, ये पूरी एक ही स्ट्रिंग है, दो स्ट्रिंग नहीं है, जबकि आपने यहाँ पर दो स्ट्रिंग लिखी है। ये पता लगाने के लिए हम लोगों को ज़रूरत पड़ती है हमारे कॉमा की। तो इसका आउटपुट अगर मैं देखूँ तो आपका फिर एक क्वेश्चन राइज होगा यहाँ पर कि सर दोनों का आउटपुट क्या है, सेम ही तो आ रहा है, दोनों में हेलो हाई प्रिंट हो रहा है। लेकिन दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर जो है वो एक ही स्ट्रिंग है और दोनों स्ट्रिंग आपस में टुकड़ों में लिखी गई है, एक ही आइटम है, तो इसीलिए यहाँ पर उसने है क्या प्रिंट किया, हेलो हाई। और यहाँ मैं बात करूँ तो यहाँ पर दो अलग अलग स्ट्रिंग है जिसका आउटपुट भी क्या आ रहा है, हेलो हाई। इसको मैं प्रूफ करता हूँ कि ये ऊपर वाला एक आइटम है, नीचे वाला दो आइटम है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों सेपरेटर यहाँ पर काम में लेंगे समझने के लिए। और मैंने यहाँ पर लिख दिया, सपोज करो यहाँ पर मैंने लिख दिया आ, कुछ भी एक सिंबल लिख दिया, जैसे कि मैंने ये डैश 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 लगा दी, ठीक है। अब सेम चीज़ मैं नीचे भी लिखता हूँ, ठीक है, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर कर नीचे भी लिखता हूँ सेम चीज़। तो दोस्तों सेपरेटर क्या करेगा, सेपरेटर दो आइटम के बीच में कि डैश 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 डाल देगा, ठीक है। तो अगर ये दो सेपरेट आइटम हुए तो इसका आउटपुट क्या आना चाहिए, हेलो डैश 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 हाई। और अगर मैं ये कहता हूँ ये दो आइटम है तो उसका आउटपुट कैसा आना चाहिए, हेलो डैश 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 हाई। तो यहाँ अगर ये एक ही आइटम है दोस्तों, जैसे मैं कह रहा हूँ ये एक ही आइटम है, तो ये सेपरेटर इनके बीच में घुस ही नहीं सकता, क्योंकि सेपरेटर दो आइटम के बीच में घुसता है। तो एक्चुअली में यहाँ पर आपको सेपरेटर काम में लिया जाएगा, यहाँ पर कोई भी सेपरेटर काम में नहीं लिया जाएगा। <coughs> आप आउटपुट देख रहे हैं तो आप कहेंगे सर यहाँ पर सेपरेटर क्यों नहीं चला, क्यों नहीं चला? क्योंकि दोस्तों ये पूरा एक ही था। सेपरेटर का काम है कि दो ऑब्जेक्ट के बीच में कुछ लिखना, तो वहां पर दो ऑब्जेक्ट थे नहीं तो उस बीच में कैसे लिखेगा, यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट थे इसलिए उसके बीच में लिख रहा है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि यहाँ पर एक आइटम दिया जा रहा है या दो दिया जा रहा है, वो आपस में कैसे सेपरेट करना है, कॉमा से सेपरेट करना है। तो इंटरव्यू में क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाई इस वाले में कितने ऑब्जेक्ट लिखे गए हैं, तो आप कहेंगे सर इसमें एक ऑब्जेक्ट लिखा गया है। इस वाले में कितने ऑब्जेक्ट लिखे गए हैं, कि सब दो ऑब्जेक्ट लिखे गए हैं। अभी जरूरी कोई रूल नहीं है कि दोनों ऑब्जेक्ट एक जैसे हो, ठीक है। जैसे कि मैं एक हाई ले लेता हूँ, एक मैं टू ले लेता हूँ, ठीक है। तो आप ऐसा भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये दो आइटम है। लेकिन आप यहाँ पर नहीं लिख सकते टू दोस्तों, यहाँ पर टू नहीं लिख सकते क्योंकि वो पूरा एक आइटम बनना चाहेगा। अब एक आइटम या तो स्ट्रिंग बनेगा या तो नंबर बनेगा। तो दोस्तों ऊपर वाला तो ना तो स्ट्रिंग है ना तो नंबर है। क्यों नहीं है? क्योंकि स्ट्रिंग तो सर यहाँ तक है और नंबर जो है वो आपका पड़ा हुआ है। तो दो अगर आइटम है तो आप उसको सेपरेटली समझा सकते हो, लेकिन अगर आप ऐसे लिखोगे तो पहले वाले में क्या आ जाएगी, एरर आ जाएगी। आप देख रहे हो ये एरर दे रहा है, वो कह रहा है कि भाई यहाँ पर एक सिंगल आइटम है और सिंगल आइटम आपने क्या लिखा है, ना तो ये स्ट्रिंग है ना ये प्योर इंटीजर है, आपने तो मिक्स करके लिख दिया, ये ऐसा लिख नहीं सकते। तो आपको आई थिंक आपको समझ में आ गया कि भैया मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ दोस्तों कि आपको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर एक आइटम है या दो आइटम है। आपने यहाँ पर बहुत स्पेस दे दी है तो दिखने में आपको लग रहा है कि हेलो प्रिंट होगा, फिर स्पेस प्रिंट होगा, फिर हाई प्रिंट होगा। दोस्तों ऐसा नहीं होने वाला है।
आप अल्टीमेटली आपके पास में हेलो हाई आएगा क्योंकि ये पूरा एक ही वर्ड है। इसका मतलब है कि हम लोग सिंगल आइटम या सिंगल स्ट्रिंग को टुकड़ों में लिख सकते हैं आसानी से। ठीक है, तो आई होप आपको ये पूरा क्लियर हुआ होगा। तो हमने यहाँ पर बात करी कि ये भाई हमारे पास में सिंगल आइटम है, यहाँ पर सिंगल ऑब्जेक्ट है, ये भी सिंगल ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ओबीजे ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट। लेकिन दोस्तों ये हमारे पास में मल्टीपल ऑब्जेक्ट है, मल्टीपल ऑब्जेक्ट। अब मैं बात करूंगा यहाँ पर कि आप अपने प्रिंट के अंदर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करा सकते हैं दोस्तों। क्या करा सकते हैं? ऑपरेशन परफॉर्म करा सकते हैं। कैसे कराएंगे, चलिए इसके लिए मैं लिखता हूँ यहाँ पर प्रिंट, और यहाँ मैं लिखता हूँ सपोज करो टू प्लस थ्री। क्या लिखता हूँ यहाँ पर? टू प्लस थ्री। तो दोस्तों ये दो या तीन आइटम नहीं है, ये अल्टीमेटली यहाँ पर एक ऑपरेशन परफॉर्म होगा और दोनों को ऐड कर लिया जाएगा और ऐड करके बाद में जो फाइव बनेगा उसको प्रिंट किया जाएगा। ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ पर रिजल्ट क्या आएगा, फाइव। ओके, तो जरूरी नहीं कि आप कोई भी यहाँ पर जो ऑपरेटर लगा रहे हैं वो नंबर के साथ लगाइए, आप स्ट्रिंग के साथ लगा सकते हैं। और मैंने आपको कल ही बताया था, नेक्स्ट प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जब दो स्ट्रिंग होती है, जब दो स्ट्रिंग होती है और दोनों के साथ में जब प्लस आता है तो दोनों क्या होता है, कॉन्केटिनेट हो जाती है, दोनों जुड़कर एक सिंगल आइटम बन जाती है। जैसे टू प्लस थ्री जुड़कर सिंगल आइटम फाइव बन गया था, वैसे यहाँ पर हेलो प्लस हाई जुड़कर हेलो हाई बन जाएगा सिंगल आइटम। ठीक है, तो कोई भी ऑब्जेक्ट यहाँ पर लीजिए, कोई भी इक्वेशन यहाँ पर लगाइए जो आपको लगा सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर इक्वेशन लगा रहा हूँ मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई थ्री, तो ये पहले हेलो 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 इस स्ट्रिंग को ये एक्सपांड करेगा तीन टाइम, हेलो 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 एक सिंगल आइटम बनेगा, वो प्रिंट होगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पर तीन बार हेलो दिखाई देंगे दोस्तों, आप समझ रहे हैं। तो आप यहाँ पर कोई भी ऑपरेशन कर सकते हो, ये मेरा था मेन मकसद समझाना। आप चाहे तो यहाँ पर कोई अर्थमेटिकल कैलकुलेशन कीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो three into five fifteen plus two seventeen answer आएगा दोस्तों इसका। तो ये देखिए सेवनटीन आंसर आ गया। तो यहाँ पर आप कैलकुलेशन करवा सकते हैं, लेकिन सजेस्ट मैं ये करता हूँ कि आप अपनी कैलकुलेशंस प्रिंट के अंदर ना लिखें तो ज़्यादा अच्छा है। कोई भी ऑपरेशन अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप उसको सेपरेटली बाहर लगाइए, फिर उसको किसी रेफर कर कर किसी रेफरेंस के थ्रू और फिर इसको यूज़ कीजिए। कैसे? जैसे कि मैं इसको यहाँ से कट करूँगा और यहाँ पर मैंने एक ले लिया, सपोज करो आर, और यहाँ पर ये पूरा इक्वेशन लिख दी और अंदर आर को रख दिया। तो अल्टीमेटली इस काम तो वही हो रहा है कि भाई हमारे पास में यहाँ पर बन रहा सेवनटीन, जिसको आर से रेफर किया गया और आर को हमने नीचे यहाँ पर रख दिया है। ठीक है, तो ज़्यादा अच्छा ये तरीका रहेगा दोस्तों, आप याद रखिएगा। ठीक है, तो अभी भी यहाँ से सेवनटीन ही आ रहा है। तो यहाँ पर आप ऑपरेशन भी परफॉर्म कर सकते हो, स्ट्रिंग के साथ भी परफॉर्म कर सकते हो, नंबर के साथ भी कर सकते हो, किसी के भी साथ में जो वैलिड ऑपरेशन है। और ये ऑपरेशन कौन कौन से हो सकते हैं वो हमारे पास मैंने आपको बताया था। लेकिन मेरा मेन यहाँ पर्पज़ ये है कि जब कोई आप ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो अल्टीमेटली वो आइटम सिंगल आइटम बनेगा।
ठीक है भाई, सिंगल ऑब्जेक्ट बनेगा। तो मैं अगर आपसे क्वेश्चन पूछता और पूछता कि भाई इसमें सिंगल सिंगल ऑब्जेक्ट कहाँ यूज आए और मल्टीपल ऑब्जेक्ट कहाँ काम आए, तो आप कहेंगे सर पहले वाले में सिंगल है, दूसरे वाले में भी सिंगल है, तीसरे वाले में भी सिंगल है, लेकिन चौथे वाले में दो ऑब्जेक्ट है। ओके, अब इनके बीच सेपरेटर काम करेगा। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि भाई सिंगल ऑब्जेक्ट या मल्टीपल ऑब्जेक्ट कैसे लिखे जा सकते हैं। और ऐसा कोई रूल नहीं है दोस्तों कि दोनों ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पर, जैसे ये लास्ट वाला जो है, जब आप मल्टीपल ऑब्जेक्ट लिख रहे हैं तो दोनों का सेम होना ज़रूर नहीं है। आप समझ गए मेरी बात? तो चाहे तो उनको सेम रखें, चाहे तो उनको एक स्ट्रिंग एक नंबर ले लें, एक नंबर और एक फ्लोट ले लें, सब कुछ अलाउड है। तो यहाँ तक हम लोग ने चाहते हैं कि आपको हम लोग एक एक पैरामीटर को डिटेल में पढ़ाएं। तो पहले हमने बात करी कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है और कितने भी ऑब्जेक्ट लिख सकते हो, as many as you like, जितना आप चाहें उतने ऑब्जेक्ट आपको लिख सकते हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। और इंटरव्यू में क्वेश्चन कैसे बनते हैं, इंटरव्यू में क्वेश्चन बनते हैं इस तरह के, वो आपसे पूछेगा कि भाई यहाँ पर इस वाले प्रिंट में कितने ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहे हैं, दूसरे वाले में कितने ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहे हैं, उसका आपको ध्यान रखना है। ओके, और ना केवल इंटरव्यू के लिए बल्कि अगर आपको बेटर प्रोग्राम बनाना है तो भी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये वाला कॉन्सेप्ट। तो यहाँ हमने अब ये सीखेंगे कि अगर मेरे पास कोई रेफरेंस, जिसको आप लोग आम भाषा में वेरिएबल बोलते हो, तो कोई रेफरेंस को अगर प्रिंट करना तो कैसे प्रिंट करें। ठीक है, तो चलिए ये भी हम लोग करके दिखा देते हैं आपको। पहले तो मैं आपको प्रोग्राम की तरफ लेकर चलूँगा। ओके, अब एक बार इसको मैं बंद कर देता हूँ, काफ़ी टाइम से चल रहा है तो कुछ ज़्यादा कचरा इकट्ठा हो जाता है इसके अंदर, इसको मैं बंद कर लेता हूँ और यहाँ पर हम लोग शुरुआत करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमारे पास में क्या अपना आएगा। ठीक है भाई, तो किस तरह से हम अपने रेफरेंस को यूज़ कर सकते हैं प्रिंटिंग के लिए। तो यहाँ पर देखेंगे हम लोग, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ए जिसको तीन को रेफर कर रहा है, बी जो कि फोर को रेफर कर रहा है। ठीक है, तो अगर उनको आपको यूज़ करना है दोस्तों तो आप सीधा उनके यहाँ पर ए लिख दीजिए तो ये ए को प्रिंट कर देगा, जैसे कि आंसर आएगा अपने पास में थ्री। और आप चाहें तो बी को भी कर सकते हैं, तो बी को भी ये रेफर कर देगा तो यहाँ पर फोर प्रिंट हो जाएगा। और अगर आपको दोनों को प्रिंट करवाना है तो आप ए कॉमा बी का यूज़ कर सकते हैं ताकि ए के बाद में बी प्रिंट हो जाए। मल्टीपल आपने ऑब्जेक्ट यहाँ पर दे दिए तो मल्टीपल हो गया। और बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा सेपरेटर है वो क्या है, स्पेस। तो आपको यहाँ पर थ्री और फोर के बीच में स्पेस दिखाई दे रही है, वो इसी वजह से दे रही क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट सेपरेटर क्या है, स्पेस है। आप चाहे तो यहाँ पर सेपरेटर को लिख दें स्पेस वाला, ठीक है, तो सेम चीज़ हो रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। और आप कहते हो नहीं सर मुझे दोनों को सेपरेट कराना है कॉमा से, तो आप यहाँ कॉमा लगा दीजिए, ओके, और दोनों को कॉमा से सेपरेट करवा दीजिए, करेक्ट है। चलिए, लेकिन एक अच्छा जो प्रोग्रामर होता है वो जानता है कि अगर हम दोनों वैल्यू को प्रिंट करवाएं या किसी एक वैल्यू को प्रिंट करवाएं तो खाली हमें ए बी नहीं लिखने हैं। जैसे यहाँ पर आंसर आया थ्री और फोर, तो क्या है थ्री क्या है फोर, मतलब ये समझ में नहीं आ रहा है प्रोग्रामर को। तो हम चाहते हैं कि इससे पहले कुछ स्ट्रिंग प्रिंट हो, तो यहाँ पर मैं स्ट्रिंग दे दूंगा कि ए इक्वल, तो पहले प्रिंट होगा ए इक्वल, फिर बाद में प्रिंट होगा ए, फिर हमने यहाँ पर लिख दिया, आ, फिर एक स्ट्रिंग प्रिंट करवा दी हमने बी इक्वल, और फिर यहाँ पर लिख दिया बी, ठीक है, यहाँ पर मैं बी इक्वल लिख देता हूँ, ठीक है भाई। तो आपको दिखाई देगा ए इक्वल थ्री और बी इक्वल फोर।
ओके, अब आप कहते हो सर मुझे तो ये दोनों अलग अलग लाइन में देखने हैं, ठीक है, उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा एंड। क्या यूज़ करना पड़ेगा? एंड। और एंड आपने बता नहीं, एंड क्या है? सेपरेटर। सेपरेटर यूज़ करेंगे और सेपरेटर को बोलेंगे भाई सेपरेटर आप दोनों वाले जो आउटपुट है उनको न्यू लाइन से करें आप, तो न्यू लाइन से करेंगे तो सबके बीच में न्यू लाइन डाल देगा वो, ठीक है। तो कैसे करेंगे ये काम, तो इसके लिए आपको सिंपलेस्ट वे में आपको बताता हूँ कि आप इसको या तो यहाँ पर लिख देना और बाकी वाला प्रिंट यहाँ लिख दे, ठीक है, ये वाला। तो चला के देखें और आपको पहली लाइन में ये दिखाई देगा, दूसरी लाइन में ये दिखाई देगा। ये सिंपलेस्ट वे बताया मैंने आपको, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत से तरीके हो सकते हैं कि एक ही लाइन में लिखकर हम लोग कैसे कैसे आपस में एक दूसरे को सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि किस तरह से मैं एक लाइन के अंदर इन चारों को यूज़ कर रहा हूँ। तो पहले ये स्ट्रिंग ए इक्वल प्रिंट होगी, जैसा आप लिखेंगे वैसा प्रिंट होगा, फिर ए की वैल्यू प्रिंट होगी, फिर आपका बी इक्वल वाला प्रिंट होगा, फिर बी की वैल्यू प्रिंट होगी, ठीक है। तो आप इस तरह से अपने रेफरेंसेस जो है वो काम में ले सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। हाँ, आप ये वाला ऑपरेशन नहीं कर सकते हैं अगर कॉमा लगा हुआ है, अगर एक लगा हुआ तो सिंगल हो जाएगा, ठीक है। कैसे, मतलब मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आपको यहाँ पर प्लस नहीं लगाना है, ठीक है, प्लस नहीं लगाना है, नहीं तो एरर आना शुरू हो जाएगा। देखो आ गई, आपको कैसे हम क्यों लगाएंगे प्लस, बिल्कुल आप लोग प्लस नहीं लगाएंगे अगर आप बिगनर है तो। लेकिन अगर आप जावा पढ़ के आए हो तो जावा के अंदर हम लोग दोस्तों ऐसे प्रिंट करवाते हैं ताकि इसका answer A equal to three print हो जाए, B equal to four print हो जाए। जावा में ऐसा काम हम लोग करते हैं, लेकिन पाइथन आप लोग पढ़ रहे हैं दोस्तों, तो जो लोग बिगिनर हैं उनके लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन जो लोग जावा से आ रहे हैं पाइथन के अंदर तो उनको यहाँ पर ये प्रॉब्लम फेस होती है और इनको यहाँ पर ये इशू आते हैं। तो दोस्तों थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जो लोग अदर लैंग्वेज से आ रहे हैं तो उनको सीखना पड़ेगा कि पाइथन किस तरह से काम करता है, वो आपको सीखना पड़ेगा। ओके, चलिए, तो यहाँ तक हमने ये काम कर लिया है। आगे बढ़ते हैं और हम लोग देखते हैं कि सेपरेटर को किस किस तरह से हम लोग काम में लेंगे, ठीक है भाई। चलिए सेपरेटर का मैं आपको काम बता देता हूँ कि सबसे पहला सेपरेटर जो है, आ, इसी के साथ आ, आ, थोड़ा सा इसको सिंपलेस्ट वे में कर लेते हैं हम लोग। ओके, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ, दो लिखता हूँ, सपोज करो एक तो लिखा मैंने हेलो, एक मैंने लिखा हाई। तो ये दो ऑब्जेक्ट हो गए दोस्तों। हालांकि ए और बी का कोई रोल ही नहीं है, आप इसको मैं हटा दूँ, हटा दिया। तो जैसे आप इसको प्रिंट करेंगे तो सेपरेटर दोनों को स्पेस के साथ में प्रिंट करेगा। तो हेलो और हाई के बीच में क्या आ जाएगी, स्पेस। आप कहते हो सर मुझे स्पेस नहीं चाहिए, तो सेपरेटर जो है आप इसके अंदर स्पेस हटा दें, तो या तो स्पेस दे दें या स्पेस हटा दें। थोड़ा सा दिखने में थोड़ा सा आपको हो सकता है ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि स्पेस दिखती नहीं है। तो ये स्पेस है और ये स्पेस मैंने हटा दी, तो इसका मतलब हेलो हाई दोनों चिपके हुए दिखाई देंगे, ठीक है। और आप चाहें तो कॉमा लगा दें, इसका मतलब हेलो हाई जो है वो कॉमा के साथ में दिखाई देंगे, तो हेलो कॉमा हाई। तो सेपरेटर क्या करता है, दो ऑब्जेक्ट को प्रिंट करने के बीच में क्या करना है, ये एक सेपरेटर आपको बताता है। और ऐसा नहीं है कि सेपरेटर में हम लोग एक ही सिंबल काम में ले सकते हैं, आप यहाँ पर मल्टीपल सिंबल काम में ले सकते हैं, जैसे कि ये, और आप चाहें तो कुछ और भी लिख सकते हैं। जैसा मतलब मैं ये चाहता हूँ कि सेपरेटर के अंदर फिक्स नहीं हो कि एक ही करेक्टर लिखेंगे, कई बार हम लोग ऐसा भी लिख देते हैं, तो दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में ये वाला सेपरेटर हमारा इस तरह से काम करेगा।
ठीक है भाई, तो आपने आउटपुट देखा और हमारा सेपरेटर काम कर रहा है यहाँ पर। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि सेपरेटर जो है वो किस तरह से काम में लेते हैं। और अगर आप सेपरेटर को आ, नहीं लिखते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट सेपरेटर यही सेट होता है। इसका मतलब हेलो हाई आपका प्रिंट होगा और हम लोग न्यू लाइन में आ जाएंगे। ये आ गए न्यू लाइन में। तो सेपरेटर क्या करता है कि हेलो को प्रिंट करेगा, फिर सेपरेटर न्यू लाइन करेगा और फिर उसके बाद में हाई को प्रिंट कर देगा। तो सेपरेटर क्या करता है, न्यू लाइन एंटर कर रहा है। तो आप न्यू लाइन एंटर करवा सकते हो। आप चाहे तो यहाँ पर एस्केप सीक्वेंस कोई भी काम में ले सकते हो। बैकस्लैश टी जो कि टैब के लिए होता है वो यहाँ पर काम में ले सकते हो। ओके, और जो चाहे, मतलब मैं कोई नंबर भी लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोनों के बीच नंबर प्रिंट हो जाएंगे। कभी दोनों के बीच न्यू लाइन हमने डाल दी, कभी कॉमा डाल दिया। ये आपको जिस तरह से प्रिंटिंग करनी है उस तरह के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो सेपरेटर हमारे पास में यही होते हैं। और अगर आप सेपरेटर छोड़ते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट स्पेस वाला सेपरेटर होगा। तो सेपरेटर को जुड़ी हुई सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। जनरली सेपरेटर का काम कहाँ लेते हैं हम लोग, इस तरह से। ये दोस्तों पाथ बनाने के लिए होता है। कैसे बनाना होता है पाथ, ध्यान से सुनिएगा। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ सेपरेटर और यहाँ पर मैंने ले लिया फॉरवर्ड स्लैश। तो ये लिखेगा हेलो फॉरवर्ड स्लैश हाई। ये देखिएगा इसने क्या लिखा, हेलो फॉरवर्ड स्लैश हाई। तो जनरली जो हम लोग पाथ देते हैं उसके लिए हम लोग ये जनरली ऐसा लिखते हैं, ओके, ताकि हमारे पास में क्या हो, पाथ को समझने में आसानी हो, पाथ पर काम करने में आसानी हो। पाथ समझ गए, किसी फाइल का पाथ या किसी भी लोकेशन जो हम लोग लिखते हैं अपने विंडो सिस्टम में या फिर लाइनक्स सिस्टम में, उसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। आप चाहें तो उसकी जगह बैक स्लैश यूज़ करना चाहें तो आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। क्यों सोचना पड़ेगा, ध्यान से सुनिएगा। बैक स्लैश क्या करता है, बैक स्लैश क्या करता है, बैक स्लैश इसको प्रिंटेबल बना देता है। अभी ये प्रिंटेबल नहीं है दोस्तों, ठीक है। जैसे मैं सिंगल कोट्स लगाता हूँ, बैक स्लैश अगर लिखना है तो ये क्या करेगा, ये प्रिंटेबल नहीं होते दोस्तों। सेपरेटर के अंदर जो सिंगल कोट्स है ना, ये फॉर्मेट बताने के लिए, जैसे कॉमा एडजस्ट करेगा इसके बीच, मतलब केवल कॉमा ही हमारा काम का है। ये दोनों के दोनों जो है ये नॉन प्रिंटेबल करेक्टर, ये प्रिंट नहीं होते, सिर्फ कॉमा प्रिंट होगा। तो जैसे आप यहाँ बैकस्लैश लगा देंगे तो दोस्तों ये वाला प्रिंटेबल शुरू हो जाएगा, तो ये ओपन जो हुआ वो क्लोज नहीं हो पाएगा। तो अगर आपको बैकस्लैश यूज़ करना तो आप दो बार यूज़ करेंगे तो फिर कई जगह आपका सिंगल बैकस्लैश आपका लगाएगा। ये देखिए आपका सिंगल बैकस्लैश कैसा आ रहा है। तो ये समझने के लिए आपको एस्केप सीक्वेंसेस वाला जो टॉपिक है वो दोबारा एक बार देख लीजिएगा, आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि मैं यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ। ठीक है, तो सेपरेटर के लिए हमने सब कुछ पढ़ लिया है, आप इसको अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हो, चूज़ कर सकते हो। और कई बार ऐसा होता है कि दोस्तों सेपरेटर जगह हम लोग लिख देते हैं नन। क्या लिख देते हैं, नन लिख देते हैं। और नन क्या करता है, नन वैसे ही करता है जैसे आपने खाली छोड़ रखा हो। तो आप जहाँ चाहते हो कि, कि आपको पता नहीं है तो आप खाली नन लिख दीजिएगा। नन का मतलब है कि हेलो हाई के बीच में बाय डिफ़ॉल्ट सेट हो जाएगा। तो क्वेश्चन ये होगा, आपसे पूछेंगे कि सेपरेटर नन का मतलब क्या है, कि सर ये बाय डिफ़ॉल्ट सेट करना। तो आप मैनुअली भी ऐसा भी सेट कर सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, और चाहें तो आप ऐसा भी सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो दोनों का आंसर सेम आएगा दोस्तों।
ओके, तो आई होप आपको यहाँ पर जो मैंने क्वेश्चन दिखाए हैं वो सारे अलग कैटेगरी के क्वेश्चन थे, आप इनको यूज़ कर सकते हैं। चलिए सेपरेटर का एक और ट्रिकी क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन तो बड़े बड़े कैंपस में आया हुआ है। ये क्वेश्चन क्या कहता है इसकी हम लोग थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि सपोज करो, यह हालांकि आपके लिए हो सकता है कि मैंने कुछ आपको वो पढ़ाया नहीं है सेट, ये होती है लिस्ट, और यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं जैसे मैंने लिखा है हे हे और यहाँ लिख दिया India, ठीक है, और India का एन छोटा कर देता हूँ मैं, और यहाँ लिख दिया मैंने 25। तो जैसे इसको प्रिंट करेंगे तो ये as a single item print होगा दोस्तों, ठीक है, as a single item print होगा। और आपके पास अगर मैं सेपरेटर लगाता हूँ यहाँ पर सेपरेटर, और इसको मैंने सेपरेट करना चाहूँगा सपोज करो एट द रेट से, तो वो सेपरेट नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पा रहा है सेपरेट? क्योंकि ये पूरा सिंगल आइटम है। आप कहते हो नहीं सर, इन सिंगल आइटम में से तीन वैल्यू है, एक तो है India और 25, ये अलग अलग तरह की वैल्यूज है। आप कहते हो सर इनमें से वैल्यू निकाल कर, इसमें से वैल्यू निकालें आप, तो वैल्यू निकालने के लिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे अनपैकिंग वाला कॉन्सेप्ट। और अनपैकिंग के लिए आपको यहाँ एस्ट्रिक लगाना होता है। रन करेंगे तो यहाँ पर हेलो India और 25 तीन अलग अलग चीज़ हो जाएगी, और ये तीन अलग अलग चीज़ हो गई तब हमारा सेपरेटर काम करना शुरू करेगा। आप मेरी बात समझ गए दोस्तों? तो ये क्वेश्चन बहुत ही पूछा जाता है। हालांकि ये क्वेश्चन हो सकता है जो लोग बिगिनर है उनके लिए थोड़ा सा ये समझना मुश्किल होता है कि ये सिंगल आइटम है, क्योंकि इसको हम लोग कहते हैं सेट ऑफ वैल्यू लिस्ट, ठीक है। तो ये हमारी लिस्ट है जो कि पूरा सिंगल आइटम है। और अगर आपको मैं जनरल भाषा में समझाऊं तो दोस्तों अगर मैं ऐसा लिखूं तो ये पूरा सिंगल आइटम है, तो क्योंकि अगर सिंगल आइटम है तो तब तो सेपरेटर काम नहीं करता ना भाई। सेपरेटर तब काम करता है जब हमें दो या तीन चीज़ें मिलती हो। तो यहाँ आप लोग ध्यान से देखिएगा, आपका यहाँ सेपरेटर कहीं यूज़ नहीं आ रहा क्योंकि ये पूरा सिंगल लिस्ट ही है। अब मैं क्या करूँगा, इसमें से सिंगल आइटम में से तीनों चीज़ों को तोड़ तोड़ के निकालूंगा। इसे बोलते हैं अनपैकिंग करना। क्या करना? अनपैकिंग करना। तो इसके लिए मैं आपको व्हाइट बोर्ड पर लेके जाता हूँ और यहाँ मैं आपको समझाऊंगा कि अगर मैंने लिखा है India और यहाँ लिखा 25, तो दोस्तों ये पूरा सिंगल आइटम है और सिंगल आइटम पर सेपरेट काम नहीं करते। सेपरेट तभी काम करेंगे ना, बस दो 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 आइटम आएंगे। तो आप इसको अनपैकिंग करने के लिए स्टार लगाएंगे। तो स्टार लगाने के बाद में ये सबसे पहले तो हे निकालेगा, पहला आइटम हे हो गया कॉमा, दूसरा आइटम हो गया India कॉमा, तीसरा हो गया 24, ये हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर सेपरेटर यूज कर सकते हैं ताकि सेपरेटर अपना इन तीनों के बीच यहाँ पर सेपरेटर चला जाएगा, यहाँ सेपरेटर चला जाएगा, तो आपको आउटपुट क्या मिलेगा, hey at the rate India at the rate twenty five, ठीक है। तो ऐसे ही हुआ है दोस्तों एग्जैक्टली। अब अगर आप आउटपुट देखें यहाँ पर, है ना, मैं एस्ट्रिक लगा के चला के दिखाता हूँ आउटपुट।
तो ये देखिए एग्जैक्टली ऐसे ही हुआ जैसा कि हमने समझा है। तो आपको समझना ज़रूरी है कि भाई अगर आपके पास में कोई सेट ऑफ वैल्यूज़ आ रही है जिसको हम लोग कहते हैं लिस्ट, टपल, डिक्शनरी, इनको अगर आपको अनपैक करना है तो अनपैक के लिए ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो जनरली जितने भी हम लोग पढ़ते हैं तो ये वाला कॉन्सेप्ट कहीं पढ़ते नहीं है हम लोग अनपैकिंग वाला। तो दोस्तों इसको अच्छे से कीजिएगा, इसी वजह से कैंपस में ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, ओके। तो बस बाकी ऐसा ऐसा कुछ है नहीं, मैंने आपको सारा बता ही दिया है यहाँ पर सेपरेटर के जुड़े हुए कि भाई आपने एक लिखा नोड, एक लिखा चाइल्ड, एक लिखा चाइल्ड और आपने ये सेपरेटर लगाया, तो हर किसी ऑब्जेक्ट के बाद में आपका ये सेपरेटर लग जाएगा। ठीक है, सिंपल ही है। यहाँ पर हमने वन लिया है, पाइथन ट्रिक लिया है, डैन बैनर लिया है, सेपरेटर कॉमा लगाया तो इन सबके बीच में कॉमा आ जाएगा, तो वन कॉमा ट्रिक कॉमा ये। तो सेपरेटर से जुड़ी हुई सारे कॉन्सेप्ट जो प्रिंट के अंदर हम लोग काम में लेते हैं, आई होप मैंने आपको सारे अच्छे से समझाए होंगे। ओके, चलिए अब हम लोग सीख लेते हैं एंड के बारे में। ठीक है, हालांकि हम लोग जानते हैं कि एंड कैसे काम करता है, चलिए एक प्रोग्राम से पूछते हैं। यहाँ पर मैं लिखता हूँ दोस्तों हेलो, क्या लिखता हूँ यहाँ पर मैं लिखता हूँ हेलो, तो हेलो प्रिंट होगा और लास्ट में हमारा एंड भी आ जाएगा। तो एंड आपका ये बताता है कि ये हेलो प्रिंट करने के बाद में जब सारी प्रिंटिंग हो जाएगी ऑब्जेक्ट की, उसके बाद में क्या करना है, तो उसके बाद में यहाँ पर हम लोग जो चाहते हैं वो एंड से करवा सकते हैं। अगर मैं एंड नहीं लिखता हूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट एंड ये होता है दोस्तों, ये वाला। इसका मतलब दोनों के दोनों सेम है, जो पहला लिखा था और जो मैंने अभी लिखा था। आप कहते हो नहीं सर एंड जो हो, एंड के बाद में मुझे डॉट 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 चाहिए, ठीक है, आप ऐसा लिख दीजिए, तो हेलो प्रिंट करने के बाद में आपका डॉट प्रिंट हो जाएगा। तो सेपरेटर और एंड में क्या फ़र्क होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर मैंने दो ऑब्जेक्ट लिया, एक तो ले लिया हेलो, एक ले लिया मैंने हाई। ठीक है, तो पहले हेलो प्रिंट होगा, फिर हाई प्रिंट होगा, और जब ये पूरा प्रिंटिंग खत्म हो जाएगी ऑब्जेक्ट की, फिर हमारा एंड काम करेगा। तो एंड जो है वो एक बार काम करता है, वो भी सबसे लास्ट में। और वहीं अगर मैं बात करूँ, एक और ले लेता हूँ यहाँ पर हेलो हाई, ओके, यहाँ ले लेता हूँ इंडिया, और ज़रूरी नहीं मैं सब सेम लूँ, मैंने कुछ अलग ले लिए, जैसे यहाँ ले लिया टू थ्री फोर फाइव, और यहाँ मैं कोई पॉइंट फ्री वैल्यू ले लेता हूँ, और यहाँ मैं लिख देता हूँ सपोज करो फिनिश। ठीक है, तो मैंने बहुत सारे ऑब्जेक्ट ले लिए दोस्तों, बहुत सारे मैंने ऑब्जेक्ट ले लिए हैं। तो सबसे पहले क्या प्रिंट होगा, तो सबसे पहले प्रिंट होगा हेलो, फिर इसके बाद में हाई प्रिंट होगा, फिर इंडिया होगा, फिर टू थ्री फोर फाइव, फिर टू पॉइंट थ्री प्रिंट होगा, फिर फिनिश प्रिंट होगा, और एंड सबसे लास्ट में जाकर जो है वो dot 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 लगा देगा। इसका मतलब एंड आपका हमेशा सबसे लास्ट में काम करता है। ओके, यहाँ पर हम लोग एरर आ रही, कोई दिक्कत नहीं है, एरर आता कोई बड़ी बात नहीं होती, अच्छी बात होती है एरर आना तो, ताकि हमें पता तो चले कि क्या गड़बड़ी कर रहे हैं। कॉमा भूल गया था मैं एक्चुअली में।
चलिए, तो ये देखिएगा आपका कुछ इस तरह से आउटपुट आया। और वहीं अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ सेपरेटर, क्या लिख दूँ? सेपरेटर। सेपरेटर क्या करेगा, हर किसी ऑब्जेक्ट के बाद में सेपरेटर रन करना काम करेगा। तो देखिएगा हेलो के बाद में भी डॉट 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 आ जाएंगे, हाई के बाद में भी आ जाएंगे, India के बाद में भी आ जाएंगे, आप समझ रहे हो ना। तो सेपरेटर हर ऑब्जेक्ट के बीच में काम करता है और एंड जो है वो प्रिंटिंग होने के बाद काम करता है। और आप चाहें तो दोनों को एक साथ में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सेपरेटर ले लेता हूँ कोई एरो बनाकर इस तरह से, और एंड मैं ले लेता हूँ यहाँ पर थ्री डॉट्स। ठीक है, तो इसको हम लोग रन करते हैं, दोनों एक साथ यूज कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए सारे ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहे हैं सेपरेटर के साथ में, और लास्ट में जब ये पूरा फिनिश हो जाएगा तो हमने यहाँ पर दो डॉट डॉट लगा दिए थे, यहाँ पर दो लगाए थे ना, तो दो दो आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हम लोग अपना एंड का काम ले सकते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि कैसे काम करते हैं। तो आप यहाँ पर बैक स्लैश एन के साथ में जरूरी नहीं कि एक करेक्टर लें, आप यहाँ पर मल्टीपल करेक्टर ले सकते हैं। ओके, और आपका ये जो काम करेगा वो काम करने का तरीका ये है कि अगर आप इसको छोड़ देते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो यहाँ पर एंड है, जैसे यहाँ पर मैंने छोड़ दिया ना, तो ये एंड कुछ ऐसे लिखा जाएगा। बस इतना सा समझना आपको। तो एंड आपको समझ में आ गया होगा कि एंड किस तरह से वर्क करता है। चलिए अब हम लोग और इसके ऑपरेटर के बारे में पढ़ लेते हैं कि सर ये जो फाइल वाला है वो कैसे काम करता है। ठीक है भाई, तो यहाँ पर सेपरेटर पढ़ लिया, एंड पढ़ लिया और ऑब्जेक्ट पढ़ लिया। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अभी अभी तक हमने क्या क्या कर रहा है। तो दोस्तों हमारे पास में प्रिंट के अंदर जो है वो थे पांच पैरामीटर, जिसमें ऑब्जेक्ट के बारे में हमने सब कुछ पढ़ लिया है कि वो सिंगल है या मल्टीपल है, कैसे हो सकते हैं। फिर हमने सेपरेटर के बारे में पढ़ लिया, एंड के बारे में पढ़ लिया। चलिए अब थोड़ा बहुत फाइल के बारे में पढ़ के देख लेते हैं कि मान लीजिए मुझे अपना जो प्रोग्राम है उसको प्रिंट जो है स्क्रीन पर भेजने के बजाय किसी पर्टिकुलर फाइल में भेजकर सेव करना है, तो कैसे काम करते हैं, ये हम लोग सीख लेते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग बात करते हैं हमारे नेक्स्ट प्रिंट के जो पैरामीटर होता है वो है फाइल। ओके, तो ये फाइल कैसे काम करता है, किस तरह से ये यूज़ करते हैं हम लोग, उसकी बात करते हैं। तो दोस्तों जब हम लोग कभी भी लिखते हैं प्रिंट हेलो, तो अल्टीमेटली हमारा पाइथन उसको ऐसा समझता है कि भाई हेलो आ गया हमारा पैरामीटर, बाकी सारे डिफ़ॉल्ट सेट हो जाते हैं। तो डिफ़ॉल्ट सेट सेपरेटर क्या होगा, स्पेस होगा। एंड कैसे सेट होगा, न्यू लाइन सेट होगा। और ये जो फाइल है ये सेट होगी system dot sys dot S T D out से, मतलब ये आपके मॉनिटर को रिप्रेजेंट करता है। इसका मतलब आप जो भी यहाँ पर लिख रहे होंगे वो सब मॉनिटर पर डिस्प्ले होने वाला है। चलिए इसके लिए मैं आपको प्रोग्राम बनाकर दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैंने आईडी खोली, यहाँ से एक मैं फाइल क्रिएट करता हूँ। और फाइल ध्यान सुनिएगा दोस्तों, ये मैं फाइल क्रिएट करूँगा डेस्कटॉप पर, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ से हमें पता चलेगा कि भाई अगर हमें फाइल में कुछ लिखना हो तो कैसे लिखें।
तो इसकी लोकेशन आपको याद होनी चाहिए फाइल की, याद रखिएगा। इसको मैं सेव करता हूँ यहाँ पर, सेव करके इसको नाम नाम दिया मैंने डेमो डॉट पाई, है ना भाई। और ये मैं डालना चाहूँगा डेस्कटॉप पर, तो यहाँ पर डेस्कटॉप चूज करूँगा तो डेस्कटॉप पर डेमो डॉट पाई चली जाएगी फाइल। सेव करके देखते हैं, आपको मैं दिखा भी देता हूँ ये फाइल कहाँ गई है। देखो ये वाली फाइल कहाँ गई, नहीं आई क्या? चलिए मैं इसको सेव करके दिखाऊंगा तब आपको पता चलेगा ये। ओके, इसको सेव करते हैं और ये हमारे डेस्कटॉप पर बन जाएगी। इसको मैं रन करता हूँ एक बार, हालांकि इसको अभी रन करूँगा तो कुछ होगा नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ये आउटपुट आपको ये फाइल दिखाई दे रही है। ओके, इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। चलते हैं, हम लोग बात करते हैं कि भी हमारे पास में अभी तक जो हम कर रहे थे वो क्या कर रहे थे। हम अभी तक ये कर रहे थे दोस्तों, हमने लिखा था print print हेलो। तो आप यहाँ पर जब ये प्रिंट हेलो लिखते हैं तो ऑटोमेटिकली ये जो हेलो है ये आपके स्क्रीन पर चला जाएगा, मॉनिटर पर चला जाएगा, कंसोल पर चला जाएगा। ओके, क्योंकि जब आप ऐसा लिखते हैं तो कहीं ना कहीं मेरा पाइथन जो इसको वो कुछ ऐसा दिखने वाला है कि भाई यहाँ पर सेपरेटर वगैरह सब कुछ है ही है। और मेन तो मैं फाइल की बात करूंगा कि फाइल जो है वो डॉट एस टी डी आउट मतलब मॉनिटर को रिप्रेजेंट करेगा। और जब इसको हम लोग मैनुअली लिखते हैं दोस्तों तो हमें यहाँ पर इंपोर्ट करना पड़ता है, इंपोर्ट सिस। ठीक है, तो इस तरह से हमारा ये प्रिंट पड़ा जाएगा। बाकी सब चीज़ें जो है दोस्तों वो आपकी डिफॉल्ट सेट हो जाएगी। तो आप जो भी लिखेंगे वो मॉनिटर पर डिस्प्ले होगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं मॉनिटर पर डिस्प्ले करना नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ किसी फाइल में ये प्रिंट हो। इसके लिए मैं यहाँ पे एक फाइल बनाऊंगा पहले। तो फाइल कैसे बनाते हैं, हमने सपोज नाम लिखा उसको फाइल वन और लिखेंगे ओपन। अभी आपको उस पर ध्यान नहीं देना है, बस आप ध्यान रखिएगा मैं एक टेक्स्ट फाइल बना रहा हूँ जिसको मैंने नाम दिया सपोज करो हेलो डॉट टी एक्स टी, वो टेक्स्ट फाइल है मेरी और इसको हमने लिखा डब्ल्यू। ठीक है भाई, तो ये मेरी फाइल बनकर रेडी हो जाएगी। और इस फाइल के अंदर मैं लिखता हूँ दोस्तों print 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 this is my new file. अब मैं चाहता हूँ कि ये मेरा जो कंटेंट लिखा हुआ है ये डिस्प्ले होने के बजाय इस जो ऊपर जो मैंने फाइल बनाई है हेलो डॉट टी एक्स टी उसमें चला जाए। ओके दोस्तों, तो ऐसा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा यहाँ पर लिखना पड़ेगा फाइल इक्वल टू फाइल का नाम, फाइल का नाम क्या है, फाइल वन, बस ये लिखना है। और बाद में आप लास्ट लास्ट में आपकी फाइल को क्या कर दें, क्लोज कर दें। ठीक है दोस्तों, चलो इसको मैं सेव कर लेता हूँ, कंट्रोल एस, उसको रन करके देख लेता हूँ। तो जैसे इसको रन करूंगा आपको आउटपुट पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन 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 जहां आपने अपना पाइथन का प्रोग्राम बनाया था उसके जस्ट पास में एक फाइल बन गई हेलो डॉट टी एक्स टी। इसको ओपन करके देखेंगे तो इसमें ये आ गया। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि आप अगर यहाँ से चाहें तो आउटपुट पे भी भेज सकते हैं और आप यहाँ से चाहें ये जो कंटेंट है वो आप किसी फाइल में भी भेज सकते हैं। तो कहाँ भेजना है ये आपको डिसाइड करना है। और अगर आप कहते हो सर मैं मॉनिटर पे भेजना चाहता हूँ तो या तो आप इसके लिए system dot S T D out लिखें या उसको खाली छोड़ दें।
ठीक है, ओके। मैं फाइल का नाम चेंज कर देता हूँ, मैंने यहाँ पर लिखा सपोज करो हेलो टू, तो ये हेलो टू फाइल बनेगी, लेकिन ये कंटेंट उस फाइल में नहीं जाएगा, ये कंटेंट जाएगा मेरा मॉनिटर के ऊपर, और बाद में इस फाइल को मैं देख लेता हूँ। चलो इसको मैं रन करके दिखाता हूँ। तो आपके मॉनिटर पर क्या प्रिंट हो गया, this is my new file, okay भाई। लेकिन ये मेरी हेलो टू जो हेलो टू जो टेक्स्ट फाइल बनाई मैंने उसमें नहीं जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये ये हमारी हेलो टू, इसको खोल के देखेंगे तो इसमें नहीं आया कंटेंट। इसका मतलब आप प्रिंट के अंदर कंट्रोल कर सकते हो कि आप मैं जो भी यहाँ पर लिखना चाहते हो वो कहाँ भेजना चाहते हैं। आप उसको मॉनिटर पर भेजना चाहते हैं, आप उसको किसी फाइल में भेजना चाहते हैं, कहीं और भेजना चाहते हैं, ठीक है भाई। तो ये आप आराम से कर सकते हैं यहाँ से इस फाइल वाले ऑप्शन को यूज करते हुए। अब हम लोग एक और पढ़ लेते हैं, लास्ट हमारे पास में जो लास्ट पैरामीटर बच गया वो है फ्लश। ये जो फ्लश है दोस्तों, ये बिल्कुल वैसे काम करता है जैसे बाथरूम का फ्लश काम करता है। ये फ्लश करता क्या है, बाय डिफॉल्ट जो फ्लश की वैल्यू रहती है दोस्तों वो रहती है फॉल्स। ओके, क्या रहती है दोस्तों, फॉल्स रहती है। इसका मतलब क्या हुआ, पहले आपको ये सीखना कि फ्लश करता क्या है, कैसे काम करता है। इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ व्हाइट बोर्ड पर। व्हाइट बोर्ड पर आते हैं और यहाँ पर हम लोग बात करते हैं। तो दोस्तों हम जब लिखते हैं प्रिंट प्रिंट हेलो, तो हमारी पाइथन जो है उसको ऐसा समझती है प्रिंट। मैं बाकी सारे पैरामीटर नहीं लिखने वाला, बाकी सब डिफॉल्ट मान लीजिए, और केवल मैं फ्लश को समझा रहा हूँ, तो मैं फ्लश लिख के दिखा रहा हूँ। तो फ्लश का मतलब होता है फॉल्स। इसका मतलब ये है कि आपका अगर फ्लश फॉल्स है, आप जो भी कंटेंट लिखेंगे वो पूरा कंटेंट बफर्ड होगा। बफर्ड मतलब ये पूरा एक साथ इकट्ठा होगा internally, H E L L O hello एक साथ इकट्ठा होगा, फिर ये लास्ट में जाकर एक साथ में प्रिंट होगा किस पर, हमारे डिस्प्ले पर। आप समझ गए। अगर मैं चाहता हूं कि फ्लश कर दूं मैं, तो अगर मैं फ्लश करना चाहूं तो कब क्या होगा, तो उस केस में आपका क्या होगा, ये बफर नहीं होगा। तो याद रखिएगा जब दोस्तों आप लिखते हो फ्लश फॉल्स, इसका मतलब आप क्या कर रहे हैं, आप बफर क्रिएट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो नो बफरिंग मैं लिख देता हूँ, नो बफरिंग, बफरिंग नहीं हो रही, ओके। और जब आप यहाँ पे लिखेंगे फ्लश को आप ट्रू कर देंगे तो इसका मतलब होगा कि बफरिंग, बफरिंग हो जाएगी। तो जब आप लिखेंगे फ्लश फॉल्स होता है, इसका मतलब है कि आपके पास में बफर क्रिएट होता है। ये बफर क्या करता है, आप जो भी कंटेंट लिखते हो उसको पूरा का पूरा एक साथ में स्टोर करता है और एक साथ में ही प्रिंट करेगा। तो किसी चीज को एक साथ स्टोर करना, इसे कहते हैं बफर। दोस्तों ये कॉन्सेप्ट आपने यूट्यूब पर भी देखा होगा कि बफर का मतलब क्या होता है, कि जैसे हम लोग जब वीडियो देखते हैं तो पहले एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ हमारे पास में कंटेंट आता है, तब तक ये कंटेंट आता है तब तक हमें बाहर दिखाई देती है कि भाई अपलोड हो रहा है, अपलोड हो रहा है ना, वीडियो आ रहा है यूट्यूब पे। और जब सफिशिएंट अमाउंट आ जाता है तो वीडियो चलना शुरू हो जाता है, और जैसे वो बफर खाली होता है तो वीडियो रुक जाता है।
फिर अगेन वो वेट करता है कुछ चंक ऑफ बाइट्स का कि भाई कुछ और डेटा आ जाए, कुछ और डेटा आ जाए। तो यहाँ पर बफर का यही सिस्टम यहाँ पर लागू होता है। बफर का मतलब है आप जो भी यहाँ पर प्रिंट करना चाहते हो, और अगर आपका ये बफर बन रहा है, बफर का बनता है जब हमारे पास फ्लश का होता है फॉल्स, इसका मतलब हमने कोई फ्लश नहीं किया है, तो आपके पास पूरा ये जो लिखेंगे ऑब्जेक्ट, ये जब स्ट्रिंग में कन्वर्ट होगा प्रिंट होने से पहले, तो ये पूरा कहीं ना कहीं जाकर इकट्ठा होगा। इसे हम लोग कहते हैं बफर करना। क्या करना दोस्तों? बफर करना। तो सब इकट्ठा हो गया और फिर ये एक साथ में आपको यहाँ पर दिखाई देगा, करेक्ट है। अगर मान लीजिए मुझे फ्लैश को मैं, फ्लश को मैं ट्रू कर देता हूँ, उस केस में कोई बफर नहीं बनेगा, नो बफर। उस केस में क्या होगा, उस केस में ये जो आपका है ये आपका वन बाय वन करेक्टर जाएगा, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है, तो सबसे पहले एच उठेगा, एच प्रिंट होगा, ई उठेगा, ई जाकर डिस्प्ले होगा, एल उठेगा, एल जाकर डिस्प्ले होगा। मतलब बफर नहीं बन रहा आपका, एक एक करेक्टर आपके जा रहे हैं और ये प्रिंट हो रहे हैं। चलिए इस प्रोसेस को मैं आपको आसानी से सिखाता हूँ। अगर मेरे पास में कोई स्ट्रिंग है हेलो, ठीक है, और अगर मैं बफर काम में ले रहा हूँ तो ये डिस्प्ले कैसे होगा, ये कॉन्सेप्ट कैसे होगा। सबसे पहले यहाँ से ई आएगा, ई बफर में अभी प्रिंट नहीं हुआ है, फिर ई एच आया, ई आया, एल आया, एल आया, ओ आया, तो पूरी स्ट्रिंग वन बाई वन यहाँ पर correct one by one character आएगी और ये पूरा एक पूरा इकट्ठा हो गया। इसके बाद में एक साथ इसको क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे हम लोग। ये सब काम इंटरनली होता है दोस्तों। और मान लीजिए मेरे पास कोई बफर नहीं है, उस केस में कैसे होगी प्रिंटिंग? उस केस में प्रिंटिंग ऐसे होगी कि भाई आपका डिस्प्ले है और कोई बफर आप यूज नहीं कर रहे हो, तो सबसे पहले एच आकर एच प्रिंट होगा, फिर ई आएगा तो ई प्रिंट होगा, फिर अगली बार एल आएगा तो एल प्रिंट होगा, एल आएगा तो एल प्रिंट होगा, ओ आएगा तो ओ प्रिंट होगा। आप देख रहे हैं one by one character print हो गया। तो जब बफर होता है तो आपका एट वंस प्रिंट होता है, मतलब एक साथ प्रिंट होता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर कहेंगे प्रिंट एट वंस, तो यहाँ पर एक साथ प्रिंट होने का कॉन्सेप्ट लागू होता है बफर में। और यहाँ पर क्या होता है, print one by one character, print one by one character. और ये आपको पता भी नहीं चलता क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही जल्दी होता है, ओके, आपको कभी पता नहीं चलेगा। चलिए मैं प्रोग्राम के थ्रू दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग अपना प्रोग्राम को पहले सही करते हैं और यहाँ पर मैंने लिखा प्रिंट प्रिंट हेलो हेलो, और अभी के लिए मैं बफर को क्रिएट कर रहा हूँ। क्रिएट करने के लिए मैं क्या करना पड़ता है, फ्लश करना पड़ता है फॉल्स। इसका मतलब बफर क्रिएट होगा तो एच ई एल एल ओ पहले बफर में जाएगा, फिर एक साथ प्रिंट होगा। तो आप उसका आउटपुट देखेंगे, आउटपुट पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आउटपुट में आपको हेलो दिखाई देगा। ओके, आई होप यहाँ पर थोड़ा सा आ, मैंने गलत लिख दिया है। ओके, फ्लश की स्पेलिंग गलत हो गई है, यहाँ पर वो खुद कह रहा है एफ यू आएगा, ठीक है भाई। चलिए जब ऐसा करेंगे तो आपको हेलो प्रिंट होते हुए दिखाई दे रहा है। नाउ तो यहाँ पर अगर मैं इसको ट्रू कर दूं, बाय डिफॉल्ट ये फॉल्स ही रहता है, अगर इसको हम लोग ट्रू करते हैं तभी भी आपको हेलो ही दिखाई देगा, लेकिन इंटरनल वर्किंग इसकी बदल जाएगी।
तो होता क्या है, फ्लश को ऑन रखना ज़्यादा अच्छा रहेगा या फॉल्स रखना ज़्यादा अच्छा रहेगा या ट्रू रखना ज़्यादा अच्छा रहेगा? तो दोस्तों कॉन्सेप्ट ये कहता है कि अगर आप बफर क्रिएट करते हैं, मतलब जब आप अपने फ्लश को फ्लश को फॉल्स कर देते हैं, इसका मतलब कोई फ्लश नहीं होगा, इकट्ठा हो जाएगा। देखो फ्लश कब करते हैं हम लोग, जब पानी इकट्ठा हो जाता है तो फिर हम लोग फ्लश करके उसको पानी को निकाल देते हैं। और जब तक फ्लश बंद है मेरा, जब तक फ्लश फॉल्स है, पानी इकट्ठा होता रहता है कम्बोर्ड के अंदर, है ना, आपको पता ना। तो बस वही कॉन्सेप्ट आप यूज़ कर रहे हैं कि भाई मैंने फ्लश को बंद कर रखा है तो इकट्ठा होने दो पानी को, तो पानी इकट्ठा हो रहा है, इसका मतलब हमारा ये जो कंटेंट है ये इकट्ठा हो रहा है बफर के अंदर, बफर क्रिएट हो रहा है, फिर एक साथ में ये चला जाएगा। तो इसीलिए कहता हूँ मैं फ्लश करना। और वहीं अगर मैं फ्लश को मैं कर देता हूँ, ऑन रखता हूँ, फ्लश को मैं ट्रू रखता हूँ, ऑन रखता हूँ, उस केस में जैसे ये ई रीड करेगा प्रिंट, वो सीधा आपका one by one character print कर देगा। ये काम बड़ा जल्दी होता है, आपको दिखता नहीं है। आप चाहें तो यहाँ पर टाइम डॉट स्लीप का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं यूज़ करना नहीं चाहूँगा क्योंकि अभी तक हमने टाइम के बारे में कुछ पढ़ा नहीं है पाइथन के अंदर। तो बेटर कौन सा है, ये क्वेश्चन हमारे लिए खड़ा हो गया, कैसा कौन सा अच्छा रहेगा कि बफर बना के काम करना या बिना बफर के काम करना। तो दोस्तों जब आप one by one character print करते हैं तो it will take some time, okay, ये आपका थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग मेथड रहेगा, टाइम कंज्यूमिंग, ओके। लेकिन इसके अपने अलग ही एडवांटेज, लेकिन अभी मैं इसके एडवांटेज काउंट नहीं करूंगा कि भाई क्यों वन बाई वन करेक्टर जब काम करते हैं तो हमें क्या एडवांटेज मिलते हैं, ये हम लोग आगे जाकर काम करेंगे जब फाइल में यूज करेंगे इसको, ठीक है। तो अभी आप ये समझ लीजिए कि अभी जो मैंने क्वेश्चन दिया है उसमें ये थोड़ा सा टाइम ज़्यादा ले रहा है एज कंपेयर टू इसके, तो यहाँ थोड़ा टाइम कम लगने वाला है, तो टाइम यहाँ पर लेस होगा। तो अभी के लिए मान के चलें कि फ्लश का फॉल्स रहना ही ज़्यादा अच्छा है, इसी वजह से फ्लश को बाय डिफॉल्ट क्या रखा जाता है, फॉल्स रखा जाता है। ओके दोस्तों, तो आई होप आपको ये पूरा फ्लश का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा, ये किस तरह से काम करता है। ओके चलिए, तो यहाँ पर फ्लश जो है बाय डिफॉल्ट फॉल्स इसी वजह से रखा गया है ताकि हम लोग किस में काम करें, बफर को यूज करते हुए काम करें, ताकि आपकी थोड़ी सी स्पीड को इंक्रीज किया जा सके। और अगर आप जिस दिन इसको ट्रू कर देंगे, फ्लश आपका ऑन हो जाएगा, आपके पास बफरिंग नहीं होगी और one by one character print होना शुरू हो जाएंगे। उस केस में थोड़ा सा ये हो सकता है कि आपके पास में थोड़ा सा टाइम इस प्रोग्राम के कंपेरिजन में ज़्यादा लगे, लेकिन आउटपुट पर इस कॉन्सेप्ट का कहीं फर्क नहीं पड़ता दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। आउटपुट में दोनों केस में आपको हेलो ही दिखने वाला है, ये आप अच्छे से सीख लें। तो आउटपुट में कोई रोल नहीं है। यहाँ पर जो मेन कॉन्सेप्ट होता है वो होता है बफर क्रिएट करने का या नहीं करने का। स्पेशली मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पर सारा जो कॉन्सेप्ट है वो टाइम को लेकर बनाया गया है। ओके, तो फ्यूचर में जब हम लोग थोड़ा बहुत कुछ और एडवांस पढ़ लेंगे, स्पेशली जब टाइम लाइब्रेरी पर बारे में पढ़ लेंगे हम लोग, तब इसको हम लोग बेहतर ढंग से आपको और करके दिखाएंगे कि भाई one by one character print हो रहा है या एक साथ प्रिंट हो रहा है, वो मैं आपको दिखा भी सकता हूँ। लेकिन उसमें थोड़ा सा हमें स्लीप का यूज़ करना पड़ता है, पर अभी तक वो चीज़ हमने की नहीं है इस पॉइंट तक, तो अभी तक आप यही समझ लें, आगे फ्यूचर में इसका टाइम के साथ भी प्रोग्राम बनाने वाले हैं।
तो आई होप यहाँ तक आपका जो पूरा प्रिंट है उसमें क्या क्या हो सकता है, कैसे कैसे काम हो सकता है, क्या क्या हमारे पास ऑप्शंस है, ये मैंने आपको सारा बताने की कोशिश करी है। तो आप अपने अब प्रोग्राम के अंदर इन बाकी पैरामीटर को भी यूज़ कीजिए अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग और जैसा चाहे वैसा प्रिंट कीजिए। लेकिन दोस्तों एक चीज़ और याद रखनी है आपको, प्रिंट केवल इतना नहीं है, प्रिंट में अभी और भी बहुत सी चीज़ें बाकी है, अभी तो उसकी फॉर्मेटिंग बाकी है। तो फॉर्मेटिंग कैसे करेंगे ये मैं आप, आपको अलग वीडियो में समझाऊंगा। तो यहाँ तक मैंने आपको इसलिए सिखाया ताकि आप अपने बेसिक प्रोग्राम को काम करना शुरू कर सकें। तो बेसिक प्रोग्राम के लिए हमें, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि हम लोग अभी तक क्या सीख चुके हैं। अभी तक हम लोग दोस्तों वेरिएबल सीख चुके हैं, अभी तक हम लोग टोकन्स वगैरह सीख चुके हैं, अभी तक हम लोग हाँ प्रिंट करना सीख चुके हैं। तो आप इनको थ्रू यूज़ करके कोई अच्छा सा प्रोग्राम बना सकते हैं। हालांकि मैं अभी प्रोग्राम नहीं बनाऊंगा, क्योंकि मैं प्रोग्राम बनाऊंगा जब मैं आपको इनपुट सिखा दूंगा, ताकि यूजर से इंटरेक्ट करता रहे प्रोग्राम, वो प्रोग्राम ज़्यादा बेटर और यूजफुल है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं कि इनपुट क्या होता है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है हमारे प्रोग्राम के अंदर। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी हम लोग दोबारा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.